तो आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। फटाफट से और लोगों को जोड़ लीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए सभी लोगों के पास। सेशन में बहुत ही मज़ा आने वाला है। आज के वीडियो के अंतर्गत हम बात करेंगे Hindi Sahitya पेपर वन के कुछ ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं। 2021 के न्यू पैटर्न पर यह जो है पेपर बनाया जा रहा है आप लोगों के लिए। ऐसे प्रश्नों को इसमें इंक्लूड किया गया है जिनकी संभावना अधिक मात्रा में पूछे जाने की है। आज एक ही वीडियो के अंतर्गत आज पूरे पेपर का आप एक प्रकार से क्या करने वाले हैं, देशा मतलब एक प्रकार से पूरे के पूरे पेपर को समझने वाले हैं। जिस प्रकार से देशाटन की भावना अगर किसी व्यक्ति के मन में होती है तो वह पूरे देश घूमने की इच्छुक हमेशा रहता है। उसी प्रकार से कोई ऐसा व्यक्ति हो, कोई ऐसा स्टूडेंट अगर इसमें से हम हम में से देख रहा हो, अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जिसको सब एक ही साथ पढ़ने में मज़ा आता है तो इस वीडियो को वह लास्ट तक देखने का प्रयास करें, मतलब सेशन में लास्ट तक आप लोग बने रहें। रात के नौ बज चुके हैं मेरे प्यारे दोस्तों, मैं आप लोगों के समक्ष लाइव प्रस्तुत हूँ। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। आप सभी के कमेंट्स मुझे दिखाई पड़ रहे हैं और मैं बाकायदा आपको जो है रिप्लाई भी सारे साथ ही साथ आपको देने का भी प्रयास करूँगा। तो सभी लोग वीडियो को शेयर करें और जो भी रिक्वायरमेंट हो आप कमेंट सेक्शन में लिखने का प्रयास करें, चैट सेक्शन में उसको आपको बताने का प्रयास किया जाएगा। आज का सेशन Hindi Sahitya को लेकर के है, बीए द्वितीय वर्ष से संबंधित यह लेक्चर होगा। यह बात भी आपको बता दूँ, सबसे पहले मैं सिनेरियो दो तीन मिनट आपको बताने का प्रयास करूंगा। इसमें किसी को बुरा लगने वाली कोई बात नहीं होनी चाहिए कि सर आपने मेरा टाइम वेस्ट कर लिया। भैया आप लोगों के लिए मैं अपना टाइम एक प्रकार से वेस्ट नहीं, लेकिन आप लोगों के लिए टाइम मैं निकालता हूं। लगातार मेहनत करने के बाद में जो सौ सौ डेढ़ डेढ़ सौ प्रश्न, अब इसमें लगभग आज के वीडियो के अंतर्गत बता दूँ आपको एक सौ पंद्रह से एक सौ बीस प्रश्नों की सीरीज आपके लोगों के सामने लिखित फॉर्म में आप लोगों के सामने मैं लाने का प्रयास किया हूँ। आप लोगों के सामने लगभग एक सौ बीस से अधिक प्रश्नों की श्रृंखला कतार आपके सामने आने वाली है। तो बड़े ही आसानी से आप हाथ मुंह धो करके पैर धुल करके आसानी से बैठिएगा। सेशन थोड़ा लंबा होगा तो वीडियो एक प्रकार से बहुत ही मज़ेदार होने वाली है और बहुत ही जानकारी आपके दिमाग तक जाने वाली है मेरे प्यारे दोस्त। तो प्लीज़ आप लोग कॉपी पेन लेकर के बैठिएगा, सारे जो है पॉइंट्स को नोट डाउन करते रहिएगा। और इसकी पीडीएफ जो है दो तीन दिन बाद जो है आप जो है टेलीग्राम के चैनल पर जो है आपको मिल जाएगी। टेलीग्राम की लिंक जो है मैं चैट सेक्शन में डाल दूंगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा, ठीक है। और साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में भी मैं उसको डालने का प्रयास कर दूंगा, ठीक है। तो आप सभी लोग बहुत ही आसानी से देखने का प्रयास करें। अगर आप जुड़ चुके हैं तो आपको कहीं जाने की आवश्यकता नहीं, लगातार आप बने रहें सेशन में, ठीक है। और वीडियो अपलोड भी होगी, इस बात का भी ध्यान रखें। तो दो तीन जो है आप लगभग जो है दो घंटे या एक घंटे के बाद में वीडियो अपलोड हो जाएगी, तो आसानी से आप उसको देख करके लुत्फ़ उठा सकते हैं। वीडियो को तीन से चार बार आप बाद में भी देखिएगा, जब परीक्षा का अंत समय चल रहा हो उसके बारे में भी आप इस वीडियो को अगर देख लेंगे तो आपको अधिक मात्रा में हेल्प मिलेगी। एक ही वीडियो के माध्यम से आप बहुत ज़्यादा जानकारी प्राप्त कर लेंगे। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो लेक्चर Hindi Sahitya पेपर वन।
बीए द्वितीय वर्ष new model paper होगा 2021 का। 2022 या 23 में आने वाली परीक्षा जो है उसके लिए भी यह लेक्चर इंपॉर्टेंट होगा, या बाद में भी आप बता दूं आपको। ठीक, इस वीडियो को अगर आप देख लेते हैं तो लगभग आप 60 प्लस में अंक ला सकते हैं एग्जाम्स में, या बात भी मैं बता देता हूं। लेकिन आप सारे प्रश्नों को अगर आप नोट डाउन कर लिया और सारे मुद्दे को आपने समझ लिया, ठीक, और मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्न होंगे, MCQs होंगे, उसके बारे में चर्चा करेंगे। आपको सामने दिखाने का प्रयास करूँगा। देखिए यहाँ पर इसी प्रकार से कुछ ये जो है आपके सामने लाने का प्रयास होगा। बहुत ही लंबी कतार चलने वाली प्रश्नों की, बहुत ही मज़ा आएगा। एक एक प्रश्न आपको समझाने का प्रयास करूंगा। जैसा कि आप लोगों ने कल बताया था कि सर थोड़ा जल्दी जल्दी क्वेश्चन बताया करिए, तो उसका भी आप लोगों के जो है, जो आप लोगों की रिक्वायरमेंट थी उसकी भी एक प्रकार से मैं दृष्टि उस पर रख रहा हूं और उसको मद्देनज़र मैं इस वीडियो के अंतर्गत आपको बताने का प्रयास करूंगा। सेशन में आपको जल्दी जल्दी प्रश्नों की कतार आती रहेगी और आसानी से आप करते रहिएगा। ओके, चलिए शुरू किया जाए आज का वीडियो लेक्चर। हाँ, एक बात और आप लोगों को बताना ही भूल गया कि एक वीडियो अभी हमने बनाई है। इस वीडियो को सभी छात्र छात्राएं जितने भी लोग हैं, इसकी लिंक भी आपकी चैट सेक्शन में दे दी जाएगी, इसको भी आप लोग देख लीजिएगा। परीक्षा के अंतिम समय में इन बातों का अवश्य ध्यान रखें और जल्द ही कॉपी कैसे लिखते हैं, कॉपी लिखते समय किन किन बातों को अगर हम ध्यान में रखें तो हमारी कॉपी ठीक ठाक रहेगी, इसके बारे में भी आपको बताने का प्रयास करेंगे। हालांकि दो तीन वीडियो इससे पहले कॉपी लेखन पर हमने बता दी है, लेकिन आपको थोड़ा कॉपी लिखते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए बीए की कॉपी पर्सनली के लिए, उसके लिए जल्द ही वीडियो आपके सामने आएगी। तो इसीलिए सेशन को एक प्रकार से अभी लाइक करें और एक प्रकार से आप चैनल पर अगर नए आए हैं अभी मेरे प्यारे दोस्त तो सब्सक्राइब करके ही जाइएगा, क्योंकि इस वीडियो में और इसी प्रकार से वीडियो अन्य सब्जेक्ट ही भी लाएंगे, जैसे पॉलिटिकल साइंस हो गया। कल की वीडियो में आपको यही इसी समय बता दूं, बहुत सारे लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं कि सर जो है पॉलिटिकल साइंस या एजुकेशन की वीडियो लाइए। तो भैया एजुकेशन की वीडियो कल आपकी होगी, कल रात नौ बजे एजुकेशन की लाइव होगी आपके सामने, रात नौ बजे से ठीक प्रारंभ होगी। तो इस वीडियो को आप लोग देख लीजिएगा। चलिए प्रश्नों को शुरू करते हैं। बड़े ही आप लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे थे, आपके सामने स्लाइड आ चुके हैं मेरे भैया। देखिए यहाँ पर बहुत ही आसानी समझने का प्रयास करें। प्रश्न एक आ गया। सबसे पहले आपको बता दूं कि आ, प्रथम प्रश्न पत्र का नाम आपके यहाँ क्या है, आधुनिक हिंदी काव्य। प्रथम प्रश्न पत्र के आपका नाम है आधुनिक हिंदी काव्य और द्वितीय प्रश्न पत्र का आपके नाम है हिंदी कथा साहित्य एवं नवीन गद्य विधाएं। आधुनिक हिंदी काव्य के अंतर्गत आपके मैथिली शरण गुप्त, जयशंकर प्रसाद, सुमित्रानंदन पंत, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, रामधारी सिंह दिनकर, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन एवं कुछ द्रुत पाठ के रूप में आप में शामिल होते हैं केदारनाथ अग्रवाल, त्रिलोचन शास्त्री एवं सुदामा प्रसाद पांडे धूमिल। अलग अलग जो है यूनिवर्सिटीज़ में हो सकता है कुछ आपके, हो सकता है एक आध दो कभी इधर उधर हो जाए, तो उसके लिए क्षमा चाहेंगे। तो आप अपने सिलेबस को अगर देखें तो अगर नहीं भी देख पाने का समय है तो बिल्कुल चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। इस वीडियो के अंतर्गत सभी यूनिवर्सिटीज़ को ध्यान में रखते हुए बातें बताई जा रही हैं। अगर आपके पेपर का नाम है क्या आधुनिक हिंदी काव्य, तो इस वीडियो से आप अधिक मात्रा में लाभान्वित हो सकेंगे। या बात पहले जान लीजिए, आप किसी भी विश्वविद्यालय से संबंध रखते हैं, ठीक। चले तो आपके पाठ्यक्रम में सबसे पहले आप अपना सिलेबस एक बार देख लीजिएगा, उसमें जो भी पाठ्यक्रम में जो है आपके इसे शामिल हो गए, जैसे मान लेते हैं मैथिली शरण गुप्त शामिल हैं, तो मैथिली शरण गुप्त की कौन कौन सी कविताएं आपके पाठ्यक्रम में संकलित है उसको आप लोग जरूर देख लीजिएगा। या जयशंकर प्रसाद है तो जयशंकर प्रसाद का कौन सा काव्यखंड, मान लेते हैं आपका कामायनी महाकाव्य में से कुछ संकलित है तो श्रद्धा सर्ग संकलित है या फिर लज्जा सर्ग संकलित है, जो भी आपसे हो उसको देख लीजिएगा। सुमित्रानंद पंत से क्या है, प्रथम रश्मि है, नौका विहार या परिवर्तन क्या है, ताज है या आधति कितना देती है, क्या संकलित है उसको आप देख लीजिएगा। इसी प्रकार से रामधारी सिंह दिनकर, इसी प्रकार से निराला जी और इसी प्रकार से सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन जी से, या इसी प्रकार से केदारनाथ अग्रवाल, त्रिलोचन शास्त्री और सुदामा प्रसाद पांडे धूमिल या फिर अन्य जो कवि आपके पाठ्यक्रम में हो उनको देखने का प्रयास करेंगे। लगभग 115 से 120 प्रश्नों पर आज की वीडियो के अंतर्गत चर्चा होनी है। उसी कतार के लिए आपके सामने पहला प्रश्न आ चुका है भैया। इसके बाद पेपर दो का भी वीडियो जल्द ही आपके सामने लाने का प्रयास करूंगा। वैसे एक वीडियो इससे पहले जो है हमने थोड़ा थोड़े दिन पहले इसी टाइप की वीडियोस आपके सामने उपलब्ध करवाई थी, महासंग्राम नाम से Hindi Sahitya की भी द्वितीय वर्ष संबंधित, आप देख लीजिएगा उसको। उसमें भी अगर उसको देख लेंगे तो पेपर दो आपका तैयार हो जाएगा, ठीक है। चलिए पहला प्रश्न आपके सामने आ चुका है, हिंदी काव्य के आधुनिक काल, हिंदी काव्य के आधुनिक काल नाम का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? सबसे पहले जानिए कि Hindi Sahitya का इतिहास किसने लिखा था। Hindi Sahitya का इतिहास अगर बात करें, जॉर्ज ग्रियर्सन ने भी लिखा, मिश्र बंधुओं ने भी लिखा, गारसा दतासी ने सबसे पहले लिखने का प्रयास किया। इसी प्रकार से आचार्य महावीर आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने भी लिखने का प्रयास किया और सबसे सटीक अगर बात करें जो डॉक्टर नगेंद्र ने भी लिखने का प्रयास किया, लेकिन सबसे सटीक जो रहा मेरे भैया वह रहा है आचार्य शुक्ला जी का। रामचंद्र शुक्ला जी जो हैं, इन्होंने ऐसे कालखंड का विभाजन किया जो कि वैज्ञानिकता पर आधारित है और ऐसे कालखंड जो वैज्ञानिकता पर आधारित है इसीलिए इनका जो है सबसे प्रचलित है। और इन्होंने भैया हिंदी काव्य के जो आधुनिक काल है इस समय जिसको हम कहते हैं उसको क्या कहा है, उसको आधुनिक काल सबसे पहले इन्होंने कहा। जैसे सभी लोग बांट रहे थे तो किसी ने आधुनिक काल का, किसी ने और काल कहा, तो आधुनिक काल नाम किसने दिया है? आधुनिक काल आचार्य शुक्ला जी ने नाम दिया है। इसको आप लोग ध्यान से जो है अपने दिमाग में बैठाइए। आचार्य शुक्ला जी ने क्या आधुनिक काल को आधुनिक काल नाम दिया है। आपसे पूछेगा आधुनिक काल का नाम जो है उसका प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया, आपको ऑप्शन में तीन चार ऑप्शन दे देंगे, जैसे गारसा दतासी, जॉर्ज ग्रियर्सन, मिश्र बंधु और डॉक्टर रामचंद्र शुक्ला। तो doctor Ramchandra Shukla is right answer होगा। ओके, तो बिल्कुल चिंता करने की आवश्यकता नहीं, ऑप्शंस नहीं है, लेकिन हाँ आपके सारे के सारे प्रश्न यहीं से पूछे जाएंगे, ये मैं दावे के साथ बोल रहा हूँ। ओके, चले नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने आ चुका है।
वही ध्यान रखेंगे। Hindi Sahitya को आप लोगों को पता होगा, Hindi Sahitya जो है वो कुल मिलाकर के तीन कालखंडों में, सबसे पहले बताना चाहूँ, Hindi Sahitya जो है उसको तीन कालखंडों में विभाजित किया गया। बहुत सारे लोग चकित हो गए होंगे, सर जी चार सुना था हमने, आप तीन कैसे बता रहे हैं? भैया सुनो, किसी भी अगर विषय वस्तु को हम बांटते हैं, इतिहास को बांटते हैं, जैसे इतिहास को आप बांटते हैं तो क्या बांटते हैं? प्राचीन काल, मध्यकाल और आधुनिक काल। इसी प्रकार से Hindi Sahitya को हम क्या कहते हैं, सबसे पहले तीन भागों में बांटिए। एक तो हो गया आपका आदिकाल, और दूसरा क्या हो गया मध्यकाल, और तीसरा क्या होगा भैया आधुनिक काल। अब जो ये आपका मध्य आधुनिक आदिकाल है, ये आदिकाल, इसी को आचार्य रामचंद्र शुक्ला जी ने क्या कहा है, वीरगाथा काल कहा है। क्या कहा? वीरगाथा काल। आदिकाल नाम किसने दिया? शुक्ला जी ने ही दिया। मध्यकाल में दो भाग हैं, मध्यकाल के दो भाग हैं, एक तो हो गया उत्तर मध्यकाल, उत्तर मध्यकाल, उत्तर मध्यकाल इधर और पूरब मध्यकाल इधर। मतलब पूरब मध्यकाल जो होगा उसी को हम क्या कहते हैं, पूरब मध्यकाल भक्ति काल को कहते हैं, और उत्तर मध्यकाल हम किसको कहते हैं, रीति काल को कहते हैं। तो आपसे पूछेगा भक्ति काल का नाम और क्या है इनमें से, तो पूरब मध्यकाल है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। और रीति काल का क्या नाम है, उत्तर मध्यकाल। पूरब मतलब होता है पहले, उत्तर मतलब होता है बाद में, ध्यान रखेंगे। तो मध्यकाल को दो भागों में, पूरब मध्यकाल, उत्तर मध्यकाल। वहीं आधुनिक काल आप देखेंगे तो आधुनिक काल में कई शाखाएँ आप देखने को मिलेंगे। जैसे आधुनिक काल में आप शुरुआत में देखेंगे भारतेंदु युग अठारह सौ पचास से, कहीं कहीं पे अठारह सौ तैंतालीस मिलेगा, कहीं कहीं पे आपको अठारह सौ सत्तावन मिलेगा, चूँकि उसी में क्रांति हुई थी, तो वहीं से आपका प्रारंभ हुआ मिलेगा। एक प्रकार सीनेरियो थोड़ा समझ लीजिए, आप लोग ये मत कहने लगिएगा कि सर क्वेश्चन लगातार जल्दी जल्दी बताइए, थोड़ा अगर बैकग्राउंड आपका सही रहेगा तो आसानी से आप जो है समझ पाएंगे सारे मुद्दे। Hindi Sahitya है भैया, या सोशियोलॉजी या फिर अन्य सब्जेक्ट नहीं कि आप तुरंत समझ जाएंगे। Hindi Sahitya थोड़ा इसकी भूमिका आपको समझनी अति आवश्यक होगी। वैसे Hindi Sahitya भी बहुत ही रुचिकर विषय वस्तु है, ठीक। तो यहाँ आधुनिक काल में भारतेंदु युग हो गया, उसके बाद में द्विवेदी युग होता है, उसके बाद में छायावाद आता है। छायावाद के बाद में क्या है मेरे भैया, भैया छायावाद में क्या है, छायावाद के बाद में प्रगतिवाद, उसके बाद में प्रयोगवाद, उसके बाद में क्या है आपका स्वतंत्रोत्तर, उसके बाद में क्या है आप देखेंगे नई कविता, उसके बाद में सठोत्तरी कविता, सठोत्तरी मतलब उन्नीस सौ साठ के बाद की कविता है, ठीक। इसी प्रकार से फिर गजल रुबाइया, गजलों का सिस्टम आ जाता है। फिर उसके बाद में हिंदी गाने आज आप लोग देख ही रहे हैं तमाम सारे। अब एक कविता भी हमने लिख डाली थी हिंदी को लेकर के, एक कविता हमने लिखी है। अब इस समय मेरे पास वो जो है, मेरे पास वो डायरी मेरी नहीं, नहीं मैं आपको कविता सुनाता। हिंदी के ऊपर लिखी है हमने कि बहुत हो गई गजल रुबाइया, हिंदी वाले वेट कर रहे हैं, और मतलब कि हिंदी रह गई पीछे, इंग्लिश में लोग चैट कर रहे हैं, मतलब ऐसे हमने बनाया था। बहुत अच्छी कविता है, किसी दिन आपके सामने कविता की स्पेशली वीडियो बनाऊंगा। मैं लेखन भी करने लगा हूँ जल्द ही, मतलब दो तीन महीनों के अंदर से, ठीक। लॉकडाउन ने सिखा दिया। चले तो भैया हिंदी के ऊपर बढ़िया ज़बरदस्त कविता है, उसको मैं सुनाऊंगा आप लोगों को जल्दी, ओके। तो यहाँ पर आपने समझ लिया। मध्यकाल वहीं आप देखेंगे तो भक्तिकालीन सभी को बांटा गया, उस सभी से आपसे प्रश्न नहीं पूछे जाने हैं। मेन फोकस आपका होगा भारतेंदु युग से कुछ चीज़ें आपसे हो सकता है पूछ ले, उसके बाद में ज़्यादा प्रश्न भारतेंदु युग से नहीं पूछे जाएंगे।
ज़्यादा प्रश्न आपके पूछे जाएंगे आपके द्विवेदी युग से कुछ प्रश्न, और उसके बाद में सबसे ज़्यादा प्रश्न अगर पूछे जाएंगे आपके आधुनिक हिंदी काव्य में तो छायावाद से, और दूसरे नंबर पर प्रगतिवाद। तो छायावाद, प्रगतिवाद और प्रयोगवाद, और इसी के साथ साथ हमको क्या पढ़ना है, आ, जो है भारतेंदु युग में थोड़े बहुत पढ़ लेना और द्विवेदी युग को थोड़ा बहुत पढ़ लेना, मतलब कि आधुनिक काल जो है आधुनिक हिंदी जो है पढ़ लेना इसी को हमको, ठीक, ध्यान रखेंगे। तो चले दूसरा प्रश्न आपके सामने लाने का प्रयास करता हूँ। दूसरा प्रश्न आपके सामने है, मिश्र बंधुओं ने शुक्ल जी से पूर्व आधुनिक काल को क्या कहा था? तो भैया शुक्ल जी ने आधुनिक काल को आधुनिक काल कहा, लेकिन यहाँ पर प्रश्न पूछ रहा है कि मिश्र बंधुओं ने शुक्ला जी से पहले, मतलब आचार्य रामचंद्र शुक्ला जी से पहले आधुनिक काल को किसी और नाम से कहा था, उसको क्या कहा था? आधुनिक काल। क्या कहा था? वर्तमान काल। आधुनिक काल को वर्तमान काल कहा था। तो आपसे पूछेगा मिश्र बंधुओं ने आधुनिक काल को किस नाम क्या कहा, तो उन्होंने वर्तमान काल कहा। नेक्स्ट प्रश्न आपका है तीसरा नंबर, आधुनिक हिंदी कविता में क्या आधुनिक हिंदी कविता में भारतेंदु युग की काल सीमा क्या है? भारतेंदु युग की काल सीमा क्या है? 1850 से 1900। हमने आपको बताया था 1850 क्यों यहाँ पर लिया गया भारतेंदु युग को, क्योंकि 1850 में भारतेंदु हरिश्चंद्र का क्या हुआ था? जन्म हुआ था भैया। भारतेंदु हरिश्चंद्र का जन्म कब हुआ था? 1850 में। इसीलिए जो है यहाँ से माना जाता है कि यहीं से भारतेंदु युग की शुरुआत हो जाती है। और भैया यहाँ पर आप देखेंगे कोई कुछ कुछ विद्वान आपके कुछ कुछ आलोचक अठारह सौ सत्तावन से मानते हैं। और अठारह सौ सत्तावन से क्यों मानते हैं? क्योंकि अठारह सौ सत्तावन में क्या हुई थी? क्रांति हुई थी। कौन सी क्रांति हुई थी? कौन सी क्रांति हुई थी भारत की? तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी, मंगल पांडे ने गोली मारी थी, आपको पता होगा। वहीं से क्या होता है, समाज में एक प्रकार से अलग प्रकार का वातावरण जो है आता है। और जब सामाजिक परिवर्तन होता है समाज में तो उसी के हिसाब से अन्य चीज़ों में भी परिवर्तन होता है, चाहे वो प्रथाएं हो, चाहे रीति रिवाज हो, या फिर चाहे साहित्य हो। क्योंकि साहित्य की जब हम परिभाषा पढ़ते हैं तो साहित्य की यही परिभाषा होती है कि साहित्य जो होता है समाज का दर्पण होता है। और जब साहित्य समाज का दर्पण होता है या समाज साहित्य का दर्पण होता है, सॉरी समाज जो होता है साहित्य का दर्पण होता है, तो इसीलिए समाज के अनुकूल क्या होती है, जो साहित्यिक रचनाएं होती है और परिवर्तित होती रहती हैं। जैसे आप वीर गाथा काल भी आपने देखा होगा कि वीर गाथा काल में वीरतापूर्वक रचनाएं लिखी जाती थी, वहाँ पर लोग लड़ते वड़ते थे तमाम सारे राजा वाजा, तो इसीलिए क्या होता था वहाँ पर वीरतापूर्वक रचनाएं लिखती थी कि अक्का मारें दुई गिर जावे, तीसरा खौफ खाए मर जाए। और इसी प्रकार से अन्य बातें आप देखे होंगे कि जाकर बिटिया सुंदर देखें जबरन ब्याह ले करवाए, और धय दो धय दो डोला समर खेत में जे जीते ते ले उठाए। इस प्रकार से दांत उखाड़े भवरा नलके ते दिल्लीम करे दुआरे चार, इस प्रकार से वहाँ पर रचनाएं लिखी जा रही थी कि मतलब कि काटो काटो भुजा उखाड़ो अब ना राखो देर लगाए, इस प्रकार से वहाँ पर जो है सा, सारी बातें होती थी कि मतलब कि जो है रिमझिम रिमझिम भाला बरसे वह मैदानन के बीच मझाए, इस प्रकार से सारी चीज़ें होती थी। वहाँ पर जब आप देखेंगे आपके रोंगटे खड़े हो जाएं अगर आप आलखंड सही से पढ़ लें तो आदिकाल की, तो वहाँ का परिवेश ऐसा था, समाज वैसा था, इसीलिए रचनाएं वैसी होती थी। धीरे धीरे परिवेश बदलता गया, भक्ति काल आया, लोग विदेशी आक्रांता आते गए भारत में, अब विदेशी आक्रांता मुस्लिम आक्रांता आते गए, उससे भारतीय संस्कृति पर दबती गई। इसके भारतीय संस्कृति को उठाने के लिए बहुत सारे लोगों ने अपने संस्कृति को बचाए रखने के लिए भक्ति आंदोलन प्रारंभ होते रहे और उसमें रचनाएं होती गई आगे आगे। इसी प्रकार से क्या हुआ, उसके बाद में राजा महाराजा आए, उन्होंने अपने अपने बखान के लिए कवियों को रखना प्रारंभ कर दिया, तो लोग आश्रय में रह करके रचनाएं लिखने लगे, आश्रयदाताओं की प्रशंसा करने लगे, नारियों को एक प्रकार से भोग की वस्तु समझने लगे, उस पर रचनाएं होने लगी, खूब श्रृंगारिक रचनाएं लिखी गई रीतिकाल में, तो उसको रीतिकाल कहा गया। इसी प्रकार से इसके धीरे धीरे आगे आते आते जो है भारतेंदु युग में थोड़ा परिवेश चेंज हुआ, थोड़ा लोगों के अंदर राष्ट्रवाद की भावना आई, लोगों को गुलामिता जो दासता थी वह स्वीकार नहीं थी, सामाजिक परिवेश बदला। और जब सामाजिक परिवेश बदला भैया तो होगा क्या, साहित्य भी बदलेगा, साहित्य की चीज़ें बदली, साहित्य के लोग बदले, साहित्य का मंतव्य बदला। और जब साहित्य का मंतव्य बदला तो हमारे सामने एक नए युग की सीमा आ गई जिसको हम आधुनिक काल कहते हैं। और आधुनिक काल जो है एक प्रकार से भारतेंदु युग से ही प्रारंभ होता है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से। इसीलिए लोग मानते हैं क्योंकि अठारह सौ सत्तावन में सामाजिक वातावरण में एक प्रकार से उथल पुथल हो गई थी और समाज एक प्रकार से बदल चुका था, इसलिए यहाँ पर एक प्रकार से क्रांति के माध्यम से यहाँ पर दिखाने का प्रयास किया गया कि साहित्य में भी एक क्रांति हुई, आधुनिकता पर आधारित साहित्य लिखे जाने लगे। ठीक, भारतेंदु जी के नाटक यहाँ पर आप देखेंगे। वैसे भारतेंदु जी का जन्म अठारह सौ पचास ईस्वी में होता है, उसके बाद से वो रचनाएं उसके बाद में लिखना प्रारंभ कर देते हैं, लेकिन छिटपुट यहीं पर जो है आप देखने को मिल जाता है। <clears throat> वहीं पर दोस्तों हाँ हाँ बिल्कुल जो है उसकी भी क्लास जल्द ही ली जाएगी, चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। आप लोग आ, मैं देख पा रहा हूँ आपके कमेंट्स, तो बिल्कुल चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। ठीक, चलें, हाँ नेक्स्ट प्रश्न ला रहे हैं भैया, चिंता मत करिए। <clears throat> तो हमने यहाँ पर आपको बताया कि जब समाज बदलता है तो साहित्य बदलता है। ये सारी बातें अगर आपकी लिखित परीक्षा होती ना, ऐसे लिख देंगे जैसे हमने आपको बता दिया भैया। अगर ऐसा आपने लिख दिया, अगर आपकी लिखित परीक्षा हो रही है, अगर आपने लिख दिया तो आपको एग्जामिनर्स जैसे पाँच नंबर का क्वेश्चन है तो चार नंबर ना, ना दे दे तो फिर दोबारा SHUKLA STUDY POINT पे चले जाना, डिसलाइक मार के चले जाना। मैं दावे के साथ बोल रहा हूँ क्योंकि उसको इतना मज़ा आ जाएगा, जो कि ये बातें पुस्तक में आप सही तरीके से नहीं देख पाएंगे। पुस्तक में लिखी गई विद्या और दूसरे के हाथ में गया धन वक्त आने पर काम नहीं आता। ठीक, यहाँ पर आगे समझने का प्रयास करें। और कुछ विद्वान जो है अठारह सौ तैंतालीस से मानते हैं, अठारह सौ तैंतालीस से, ठीक, ध्यान रखेंगे। चलें आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर आपने समझ लिया सारी बातों को, हिंदी साहित्य को समझा। अब मैं प्रश्नों की कतार को एक प्रकार से स्पीड से चलूँगा, कोई समझाने की आवश्यकता नहीं। हिंदी साहित्य को हमने आपको थोड़ा बहुत समझा दिया ताकि यह जरूरी था। आगे बढ़ते हैं। तो मिश्र बंधुओं ने शुक्ल जी से पूर्व आधुनिक काल को कहा था वर्तमान काल। तीसरा नंबर प्रश्न है, आधुनिक हिंदी कविता में भारतेंदु युग की काल सीमा क्या है? 1850 से 1900 तक ये हमने बता ही दिया। नेक्स्ट प्रश्न है चौथा नंबर कि द्विवेदी युग की समय सीमा कब से कब तक मानी जाती है? द्विवेदी युग की समय सीमा 1900 में खत्म हुआ आपका भारतेंदु युग और 1901 से प्रारंभ हो जाता है क्या? द्विवेदी युग। और द्विवेदी युग का नामकरण किस पे हुआ? महावीर प्रसाद द्विवेदी जी के नामकरण पर हुआ। भारतेंदु युग का नामकरण किसके आधार पर हुआ? तो भारतेंदु हरिश्चंद्र के नाम पर हुआ। तो 1901 से लेकर के 1920 तक का चला कौन? द्विवेदी युग। उसके बाद में क्या हुआ? 1921 से 1921 से लेकर के 1937 तक लगभग मेरे प्यारे दोस्तों 1937 तक चला आपका कौन सा? 1937 तक चला आपका छायावाद। और 1937 से 38 के आसपास से लेकर के 1943 तक चला आपका प्रगतिवाद। उसके बाद में 43 से लेकर के मेरे प्यारे दोस्तों 47 तक आपका चला प्रयोगवाद। 47 के बाद में स्वतंत्रोत्तर, उसके बाद में स्वतंत्रता के बाद नई कविता, उसके बाद में आप देखेंगे 1960 के बाद से आप देखेंगे सठोत्तरी कविताएं प्रारंभ में आने लगी। तो आपसे कोई भी पूछे तो आप बड़े आसानी से सारे कालखंड आप समझा सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है पांचवा नंबर। पांचवा नंबर क्वेश्चन है भैया, द्विवेदी मंडल के किन्हीं तीन कवियों के नाम लिखिए। द्विवेदी मंडल के मतलब द्विवेदी युग के किन्हीं तीन कवियों के नाम लिखिए। सबसे पहले मैथिली शरण गुप्त जी का नाम आएगा, उसके बाद में आप जो है महावीर प्रसाद द्विवेदी जी का नाम भी ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आप जो है उनसे अगर थोड़ा सोचे कि नंबर कम मिलेगा, वैसे जैसे द्विवेदी जी का नाम जो है उन्हीं के नाम पर हुआ है, लिखने में कोई हर्ज नहीं है, लेकिन आप थोड़ा अलग लिखिएगा तो जाके एग्जामिनर समझ जाएगा कि हाँ बच्चे के अंदर और टैलेंट है, बच्चा जानता है और भी कवियों के नाम। तो मैथिली शरण गुप्ता जी हो गए, और दूसरे नंबर पे आपके रामचरित उपाध्याय हो गए, और उसके बाद में गिरधर शर्मा जिनका उपनाम है नवरत्न। तो नवरत्न के उपाधि से कौन विभूषित है? गिरधर शर्मा जी, जो कि द्विवेदी युग के लेखक हैं। ओके, नेक्स्ट प्रश्न है और अगला है छठवां नंबर क्वेश्चन, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जो उसकी सरस्वती पात्रिका के संपादक थे वह कब बने? तो सरस्वती पात्रिका के संपादक संपादन उन्होंने 1903 ईस्वी में संभाला। कौन? आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी। और यही मेरे प्यारे दोस्त सरस्वती पात्रिका का जो संपादन है, पात्रिका क्या होती थी समझिए बात को, पात्रिका क्या होती? पात्रिका में कविताएं जो होती थी प्रकाशित होती थी। जो व्यक्ति इसे भारत द्विवेदी मंडल के जितने कवि होते थे अधिक मात्रा में, वह क्या करते थे, यही पत्रिका से, सरस्वती पत्रिका से संपादन वगैरह, ऐसे आप देखते हैं ये संपादक हैं वो संपादक हैं, किताबें छापने की एक प्रकार से एक जो है अथॉरिटी या फिर एक प्रकार से जो है आप बोल सकते हैं कंपनी जिसमें किताबें छापी जाती हों, प्रकाशन किया जाता हो किसी चीज़ का, मुद्रण वगैरह। तो ये चीज़ें सरस्वती पात्रिका क्या करती थी, संपादन करती थी। तो आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जो थे वह सरस्वती पत्रिका के संपादन थे, और जो इसीलिए इन्हीं के नाम पर जो है ये जो है कालखंड बांटा गया, कौन सा? द्विवेदी युग। ठीक, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने आ चुका भैया। अगला प्रश्न है, आपको शायद दिखाई पड़ रहा होगा।
अगला प्रश्न सातवां नंबर, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी की प्रमुख काव्य कृतियों का नाम उल्लेख कीजिए। आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी की प्रमुख काव्य कृतियाँ, तो आपसे ऑब्जेक्टिव में पूछेगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। विद्या विनोद, देवी स्तुति, नागरी एवं काव्य मंजूषा। आपसे पूछेगा काव्य मंजूषा किसकी रचना है निम्न से, या जो है नागरी किसकी रचना है, नागरी एवं काव्य मंजूषा, या फिर देवी स्तुति किसकी रचना है, या विद्या विनोद किसकी है, तो आप बता दीजिएगा महावीर प्रसाद द्विवेदी की है। इसको ध्यान से सुनिएगा। और ईयरफोन एक खरीद लीजिए, अच्छा सा खरीदिएगा, चालीस वाला मत खरीदिएगा, दिक्कत होती है उससे, कान खराब हो जाएगा। आप थोड़ा महंगा ईयरफोन खरीदिए, या फिर अगर नहीं ईयरफोन तो कोई दिक्कत नहीं, आप खरीद सकते हैं। सौ डेढ़ सौ रुपये आप जो है खर्च कर दीजिए अपनी परीक्षा पर, खरीद लीजिए। अगर आपके पास पैसे नहीं तो फिर कोई बात नहीं, लेकिन हाँ मतलब उसको सुनिएगा, ये वीडियो को दो तीन बार ईयरफोन लगा करके अच्छे से सुन लीजिएगा ना, तो सारे आपके डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। तीन चार बार सुनिएगा, करत करत अभ्यास ते जड़मत हो सुजान रसरी आवत जाते सिल पर पर निशान, मानो जब जोर लगाता है पत्थर पानी बनता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप लोग करिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है आठवां नंबर, द्विवेदी युगीन काव्य को जीवन की जय का काव्य किसने कहा? आपसे पूछेगा एग्जाम्स में कि किस युग को जीवन की जय का काव्य कहा जाता है, किस काव्य को, किस युग के काव्य को क्या कहा जाता है, जीवन की जय का काव्य कहा जाता है। तो आपको ऑप्शन में मिलेगा द्विवेदी युग, तो लगा दीजिएगा द्विवेदी युग। ओके, ध्यान रखेंगे, सही, बिल्कुल करेक्ट आंसर आप सभी क्या रहे, बिल्कुल करेक्ट आंसर, और बहुत सही आप लोग जा रहे हो मेरे प्यारे दोस्त, और बहुत सही तरीके से आप लेक्चर को देख रहे हैं और बहुत ज़्यादा जानकार आप लोग हो गए हैं। चलें आगे बढ़ते हैं। द्विवेदी युगीन काव्य को जीवन की जय का काव्य किसने कहा, पूछा गया है, किसने कहा? तो डॉक्टर रमाशंकर त्रिपाठी ने कहा। किसने कहा? रमाशंकर त्रिपाठी ने कहा। रमाशंकर त्रिपाठी ऐसे समझिए कि जय का काव्य, तो देखिएगा यहाँ पर जब रामचंद्र जी शंकर भगवान को याद करते थे, जय हो शंकर भगवान, जय हो शंकर भगवान। जब शंकर भगवान राम जी को याद करते थे तो जय राम भगवान की जय हो। तो इसमें जय की आप गुहार देखते होंगे, दोनों लोग एक दूसरे की जयकारा लगाते मिलते थे। यहाँ समझिएगा जीवन की जय का काव्य, ऐसे ध्यान रखिए जीवन की जय का काव्य, जय वगैरह आए आप तो समझ आइए कि हाँ रामचंद्र शुक्ला जी, मतलब रामचंद्र त्रिपाठी जी ने ये बातें कही, सॉरी रामशंकर त्रिपाठी जी ने जो है यह बातें कही है। ट्रिक बना लीजिए अपने हिसाब से याद करने की। नेक्स्ट प्रश्न नौवां नंबर, मेरे ख्याल से ट्रिक वगैरह नहीं, आप अगर अभ्यास करते रहेंगे तो ट्रिक की आवश्यकता आपको नहीं पड़ेगी। तीन से चार बार वीडियो देख लीजिएगा, क्या दिक्कत है उसमें, तीन चार घंटे दे दीजिए बस। अगला प्रश्न, छायावाद को आप कब से कब तक कालक्रम देते हैं? आपसे पूछा गया तो भैया 1921 से 1936 तक आप समय दे सकते हैं। 1937 तक कुछ लोग मानते हैं, कुछ 36 तक, 36 से ज़्यादा बेटर है, 36 आप लगा दीजिएगा। 1921 से 1936, ठीक, आप समझ नहीं पाए। 1800 देखें, 1850 से, फिर से एक बार सुनिए, 1850 से लेकर के 1900 तक के समयकाल को द्रव्य जो है क्या कहा जाता है, भारतेंदु युग। फिर 1901 से कौन सा प्रारंभ हो जाएगा, एक से मेरे प्यारे दोस्तों 1900 प्रारंभ होगा, 1920 तक का कौन सा होगा द्विवेदी युग। उन्नीस सौ बीस इक्कीस ईस्वी से प्रारंभ होगा, 1921 से लेकर के 1900 मेरे प्यारे दोस्तों 36 तक आप बोल सकते हैं, 1936 तक आपका छायावाद हो गया। फिर 36 से 43 तक आपका प्रगतिवाद, और 43 से 47 तक आपका प्रयोगवाद, उसके बाद में स्वतंत्रोत्तर, उसके बाद में सठोत्तरी। ये सारी बातें समझ लीजिए आप, ठीक। चलिए आगे समझते हैं, छायावाद को आप कालक्रम कितना देंगे, 1921 से 1936। नेक्स्ट प्रश्न दसवां नंबर, आपकी नज़र में प्रगतिवाद की समय सीमा क्या है? प्रगतिवाद की समय सीमा 1937 से 1942 हमने आपको बता दी। इसके अंदर प्रयोगवाद का कालक्रम 1943 से उन्नीस सौ बावन या उन्नीस सौ आप सैंतालीस तक भी कुछ लोग मानते हैं, लेकिन उन्नीस सौ बावन आप को, कोई दिक्कत नहीं, आप कर लीजिएगा उन्नीस सौ सैंतालीस से बावन तक, कोई दिक्कत नहीं। कुछ मतलब कुछ विद्वान ऐसे मानते हैं, लेकिन उन्नीस सौ बावन आप जैसे पुस्तकों वगैरह में बावन मिलता है, किसी किसी में आप सैंतीस भी देखेंगे, मतलब सैंतालीस भी देख लेंगे, ठीक, कोई दिक्कत की बात नहीं उसमें। आगे से चलिए, और नई कविता का कालक्रम देखिएगा उन्नीस सौ तिरपन से उन्नीस सौ साठ तक है, और उन्नीस सौ साठ ईस्वी के बाद में सठोत्तरी कविता। यहाँ पर देखें सठोत्तरी कविता किसे कहते हैं, जिसकी रचना जो है उन्नीस सौ साठ ईस्वी के बाद, अनंतर मतलब क्या होता है बाद में, तो उन्नीस सौ साठ ईस्वी के बाद में जितनी रचनाएं होती गई उसको हम सठोत्तरी कविता या सठोत्तरी रचनाओं के नाम से जानते हैं। चूँकि हम काव्य पढ़ रहे हैं इसलिए हमको सठोत्तरी कविता बोला जाता है इसको, ठीक। चले तो तेरह प्रश्न आप तक, तेरह तक समझ में आ गई बातें। आगे बढ़ा जाए, अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपके सामने आ गया। आप देखिए यहाँ पर मैथिली शरण गुप्त जी से लेकर के जितने भी आपसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं उसको यहाँ पर आपको बता दूंगा। पहला प्रश्न आपसे यहाँ पर है, चौदहवां नंबर प्रश्न आपका गया कि कविवर मैथिली शरण गुप्त, क्या कविवर मैथिली शरण गुप्त, भैया ध्यान से सुनिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण यह चीज़ें हैं और यह जो है एक प्रकार से आप लोग एक, एक प्रकार से ध्यान से पढ़ने का प्रयास करें। मैथिली शरण गुप्त जी जो थे एक प्रकार से राष्ट्रकवि थे, और मैथिली शरण गुप्त जो थे राष्ट्रकवि होने के साथ साथ प्रकृति के एक प्रकार से प्रकृति के एक प्रकार से सुकुमार कवि तो सुमित्रा नंदन पंत थे, बिल्कुल आप सही बता रहे हैं, लेकिन जो प्रकृति में इन्होंने भी हस्तक्षेप किया, प्रकृति का मानवीकरण भी किया है गुप्ता जी ने, और राष्ट्र के सच्चे कवि हैं। यह कभी कभी आपसे प्रश्न पूछा जाता था लिखित वालों में कि गुप्त जी सच्चे अर्थों में राष्ट्र कवि हैं, स्पष्ट कीजिए। आप दो हज़ार सत्रह या सोलह का प्रश्न पत्र उठाएंगे तो आपको वहाँ पर देखने को मिल जाएगा कि है ज्ञात क्या तुझ, तुझ तुमको नहीं कुछ लोग तीस करोड़ हो, यदि एक की हो तो फिर तुम्हारा कौन जग में जोड़ हो, उत्साह जल से सींच कर हित का अखाड़ा गोद हो। और इसी प्रकार से आगे कहा था गर्दन अभिन्न अधः पतन की ताल ठोक मरोड़ दो। इस प्रकार से इनके अंदर भावना होती थी। मैथिली शरण गुप्त जो थे मेरे भैया, यह राष्ट्रकवि का सम्मान इनको मिला था, और राष्ट्रकवि का सम्मान जो है ये इनको जो प्रकार से जो है बड़ी ही ख्याति प्राप्त थी इनको। और सबसे पहली रचना इनकी अगर बात की जाए, आपसे पूछेगा कि इनकी सबसे पहली रचना कौन सी है, तो इनकी सबसे पहली रचना है आपकी रंग में भंग, उन्नीस सौ नौ ईस्वी में उसका प्रकाशन हुआ, ध्यान रखेंगे। भारत भारती इनकी सबसे एक महत्वपूर्ण रचना थी, उन्नीस सौ बारह ईस्वी में भारत भारती का प्रकाशन हुआ था। कहते हैं उस समय कि भारत भारती को पढ़ने के लिए जब देश में आज़ादी की एक प्रकार से होड़ थी, लोग आज़ादी की मांग कर रहे थे, उस समय भारत भारती रचना लिखी गई और भारत भारती में देश के प्रति बातें बताई गई थी। भारत भारती देश के प्रति थी और उसमें ऐसी चीज़ों के बारे में लिखा गया था कि इसको पढ़ने के लिए कहा जाता है कि दक्षिण भारत के लोग जो थे उन्होंने भी हिंदी सीखना प्रारंभ कर दिया, कि हिंदी सीखने लगे थे केवल भारत भारती पढ़ने के लिए। तो समझिए आप कितनी प्रभावशाली रचना थी, ठीक। तो गुप्ती जी गुप्त जी ऐसे थे।
इन्होंने गुप्त जी के नारी के प्रति भी एक प्रकार से इनकी भावना बड़ी ही अच्छी रही है। इन्होंने कहा कि अबला जीवन हाय तुम्हारी यही कहानी, आंचल में है दूध और आंखों में है पानी। इस प्रकार से आप गुप्त जी की एक प्रकार से नारी भावना को भी देख सकते हैं। उच्च कोटि की इनकी नारी की भावना है, मानवीय भावना भी जो है इनके इन जो है इनके अंदर है। साथ ही साथ ये मतलब कि दो तीन युग में भी रहे हैं, जैसे भारतेंदु युग में से मतलब द्विवेदी जी जो रहे हैं और द्विवेदी युग में भी रहे, मतलब कि जो गुप्ता जी हैं, जो गुप्त जी हैं भैया, वह जो है द्विवेदी द्विवेदी युग के साथ साथ आप छायावाद में भी देखेंगे द्विवेदी युग की झांकी जो है एक प्रकार से दिखाई पड़ेगी आपको। या कहते हैं कि है समाज शिशु की जो धाय, धाय मतलब क्या होता है, पालने वाला, पालने वाली, पालने वाली, ठीक, मतलब कि माता एक प्रकार से बोल सकते हैं। उस संस्था पर यह अन्याय की हो देव दर्शन तक बंद, रहा ना ईश्वर भी स्वच्छंद, फिर हम कैसे हो स्वाधीन, न हो भला क्यों दुर्बल दीन, हम पर ईश्वर की फटकार, रोका हमने उसका द्वार। इस प्रकार से गुप्त जी युग के प्रतिनिधि कवि भी कहे जा सकते हैं। ध्यान रखेंगे इतनी बात। चलिए इनके बारे में हम प्रश्नों को कतार को देखते हैं। पहला प्रश्न आपके सामने मैथिली शरण गुप्त जी को लेकर के आ गया। कवि और मैथिली शरण गुप्त का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो इनका जन्म जो हुआ था अठारह सौ छियासी ईस्वी को हुआ था, अगस्त का महीना था, चिरगांव में हुआ था और झांसी जिले के में जो है उत्तर प्रदेश में स्थित है झांसी जिला, और उस झांसी जिले में चिरगांव स्थित है। और अगस्त के महीने में अठारह सौ छियासी ईस्वी में मैथिली शरण गुप्त जी का क्या होता है, जन्म होता है। ध्यान रखेंगे इतनी बात। तो गुप्त जी का जन्म कब हुआ? अठारह सौ छियासी में हुआ था। ध्यान रखेंगे इनकी बहुत सारी रचनाएं हैं, जैसे कि पचास से अधिक ग्रंथों का इन्होंने संपादन किया। बात की जाए इनके ग्रंथ में तो जयद्रथ वध हो गया, रंग में भंग हो गया, भारत भारती हो गया, पद्य प्रबंध हो गया, तिलोत्तमा हो गया, चंद्रहास, किसान, बैतालिक, शकुंतला, पत्रावली, पंचवटी, अनघ, स्वदेश संगीत, हिंदू त्रिपथगा, बंक संहार, वन वैभव, रौंध्री, ये सब त्रिपथगा के अंतर्गत है। त्रिपथगा मतलब क्या होता है? तीन पथ, मतलब त्रिपथगा, त्रिपथगा, त्रिपथगा मतलब क्या होता है? तीन पथ की बातें। एक तो बक संहार और दूसरा वन वैभव और तीसरा सौरंध्री, तीन इसमें बातें बताई गई हैं त्रिपथगा में। शक्ति और उसके बाद में गुरुकुल, विकट भट्ट, झंकार, साकेत, यशोधरा, द्वापर, सिद्धराज, मंगलघट, नहुस, कुणाल गीत, अर्जुन और विसर्जन, विश्व वेदना, काबा और करबला, अजित, हिडिंबा, प्रदक्षिणा। हिडिंबा कौन है? भीम की पत्नी का नाम हिडिंबा है, उसी के समय का प्रसंग है, इन्होंने बताया मैथिली शरण गुप्त जी ने। प्रदक्षिणा, अंजलि और अर्घ। अंजलि क्या होता है? जो हाथ, जो कलश का जल होता है उसको अंजलि कहते हैं, और जो हाथ में जल अगर लेते हैं या फिर किसी पात्र में जल लेकर के आप हाथ में ले लें तो उसी को अर्घ कहते हैं। ठीक, ध्यान रखेंगे। पृथ्वी पुत्र, युद्ध, जय भारत हो गया, रा, राजा प्रजा, विष्णु प्रिया, उच्छ्वास, लीला और रत्नावली, ये सारी की सारी इनकी रचनाएं हैं जो कि एक प्रकार से बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। ध्यान रखेंगे ये बातें।
इसे आपने पढ़ा होगा बचपन में शायद चार पाँच में, चारु चंद की चंचल किरणें खेल रही हैं जल थल में, स्वच्छ चांदनी बिछी हुई है जीवन के सुंदर समतल में, अवनी और अम्बल तर में। ये बातें भी जो है इन्हीं की हैं। या फिर नीलांबर परिधान हरित पट सुंदर, हरित पट पर सुंदर है, सूर्य चंद्र युग मुकुट मेखला रत्नाकर हैं, नदिया प्रेम प्रवाह फूल मंडल तारे हैं। ये मातृभूमि के संदर्भ में बातें बताई जाती हैं। या मानस मंदिर में सती पति की प्रतिमा थाप जलती सी उस विरह में बनी आरती आप। इस प्रकार से इन्होंने बहुत सारी साहित्य को एक प्रकार से अमूल धरोहर सौंपी। तो मैथिली शरण गुप्त वह वाकई में अमर कवि रहे हैं। ठीक, नेक्स्ट प्रश्न है, गुप्त जी ब्रजभाषा में में किस उपन्यास की काव्य सर्जना करते थे? तो गुप्त जी ब्रजभाषा में किस उपन्यास से काव्य सर्जना करते थे? तो रसी केंद्र से काव्य सर्जना, मतलब काव्य की जो शिक्षा ग्रहण करते थे वह जो है किससे करते थे? ब्रजभाषा में एक उपन्यास है उसका नाम है रसी केंद्र। ठीक, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है, सरस्वती में, सरस्वती पात्रिका में गुप्त जी की कविता प्रथमतः कब और किस शीर्षक से प्रकाशित हुई? तो 1905 ईस्वी में हेमंत शीर्षक से इनकी कविता प्रकाशित होती है। ध्यान रखेंगे, हेमंत शीर्षक से, ध्यान रखेंगे 1905 में। लेकिन अगर बात की जाए मेरे प्यारे दोस्तों, पहली रचना इनकी कुल मिलाकर, कविता की बात नहीं बोल रहा हूँ, रचना की, तो रंग में भंग है 1909 ईस्वी में। ठीक, ध्यान रखेंगे, सरस्वती पात्रिका में पहली कविता हेमंत शीर्षक से 1905 ईस्वी में प्रकाशन हुआ सरस्वती पात्रिका में, जिसके संपादक कौन थे? 1903 ईस्वी में प्रकाशन संभाला था आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी। अगला प्रश्न देखते हैं, सत्रह नंबर क्वेश्चन है, गुप्त जी के जेल जीवन पर, गुप्त जी के जेल जीवन की कृतियों के नाम उल्लेख कीजिए। चूंकि गुप्त जी जो थे इन, इनको इन्होंने भी जेल की यात्राएं की थी, स्वतंत्रता सेनानियों सेनानियों में भी यह जो है शामिल थे, मतलब लगभग आज़ाद करवाने में भारत के इन्होंने काफ़ी योगदान दिया है। तो ये पूछ रहे हैं कि गुप्त जी के जेल जीवन की कृतियों के नाम बताइए, जेल में रह करके इन्होंने कौन कौन सी रचनाएं लिखी? तो अजित और कुणाल गीत, अजित और कुणाल गीत, ये रचनाएं जेल में लिखी गई इनकी। ठीक, तो सारी बातें समझ में आ रही भैया, सारी बातें समझ में आ रही मित्रों सभी लोगों को? बिल्कुल फटाफट सेशन को लाइक करिए, एक बार वीडियो को लाइक करिए सभी लोग और वीडियो को शेयर कर दिए। मज़ा आ रहा है वीडियो में तो वीडियो को शेयर करें सभी लोगों के पास, सेशन में बहुत मज़ा आएगा आगे चल करके। लगभग सौ से अधिक प्रश्नों पर चर्चा होनी भैया, Hindi Sahitya का लेक्चर चल रहा है b.a 2nd year वालों के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। मातृभूमि कविता में सूर्य चंद्र को क्या कहा जाता है? मातृभूमि कविता में सूर्य चंद्र को क्या कहा गया है? तो मातृभूमि का मुकुट बताया गया है। सूर्य चंद्रमा क्या है? मुकुट है किसके? किसके भैया मुकुट हैं ये? तो यह मुकुट है किसके? पृथ्वी के। क्या कहा गया है कि सूर्य चंद्र युग मुकुट मेखला रत्नाकर है, नीलांबर परिधान हरित पट पर सुंदर है, सूर्य चंद्र युग मुकुट मेखला रत्नाकर हैं। इसी प्रकार से बातें बताई गई हैं। नदिया प्रेम प्रवाह फूल तारे मंडल हैं, बंदी जन खग वृंद शेष फन सिंहासन है, करते अभिषेक पयोद हैं, बलिहारी इस भेष की, हे मातृभूमि तू सत्य ही है सगुण मूर्ति सर्वेश की। यह बातें बताई जाती हैं किसके संदर्भ में, यह बातें बताई जाती हैं मेरे भैया इसके संदर्भ में मातृभूमि के बारे में। तो वही बातें पूछ रहा है कि गुप्त जी के जे मतलब कि मातृभूमि कविता में सूर्य चंद्रमा को क्या माना गया है या क्या कहा गया है। तो मातृभूमि कविता में सूर्य और चंद्रमा को पृथ्वी का मुकुट या मातृभूमि का मुकुट बताया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है आपका उन्नीस नंबर, मातृभूमि का अभिषेक कौन करता है? तो मातृभूमि का अभिषेक कौन करता है? बादल करते हैं। हमने आपको बताया, हमने आपको यहीं पर आपको बताया कि करते अभिषेक पयोद है बलिहारी इस भेष की, हे मातृभूमि तू सत्य ही है सगुण मूर्ति सर्वेश की। अगर आपने मातृभूमि कविता नहीं पढ़ी है, अगर आपको इसकी व्याख्या जाननी है तो हमारे दूसरे चैनल आप बीए क्रेकर पर अभी जाएंगे, वहाँ पर मातृभूमि कविता की विस्तृत व्याख्या आपको मिल जाएगी। वहाँ से आप मातृभूमि कविता इसी प्रकार से अन्य कविताओं की व्याख्या उस चैनल पर जुड़ करके आप कर सकते हैं। ठीक, ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपके सामने, अगला प्रश्न आ गया भैया, अगला प्रश्न आपके सामने आ चुका है। दोनों ओर प्रेम पलता है, बीसवां नंबर में कवि संसार की वृत्ति को क्या कहता है? दोनों ओर प्रेम पलता है में कवि जो है संसार की वृत्ति, मतलब संसार क्या करता है, वृत्ति को क्या कहता है, तो क्या कहता है, वाणिज्य वृत्ति कहता है। संसार जो है दोनों ओर प्रेम पलता है, उसमें कवि ने संसार की वृत्ति को क्या कहा है, वाणिज्य वृत्ति कहा है। दोनों प्रेम पलता है क्या होता है इसमें कि जो एक दीपक होता है, एक पतंगा होता है। जिस प्रकार से एक दीपक जो होता है, जलता दीपक भी है और जलता पतंगा भी है। एक दीपक की लो मान लेते हैं जलती यहाँ पर, लेकिन उसके आसपास बहुत सारे कीड़े मकोड़े आते हैं। अब जब कीड़े मकोड़े, जब दीपक जलता है, समझते हैं आप जो है दीपक की लो को देखने के लिए बहुत सारे कीड़े मकोड़े आते हैं और वह भी क्या करते हैं, चूँकि दीपक और कीड़े का बहुत पुराना संबंध है, तो यह जो है यह भी जलने का प्रयास करता है। दीपक जलता है, दीपक की वाहवाही होती है समाज में कि हाँ दीपक ने उजाला किया, दीपक जल रहा है, लेकिन जो कीड़े मकोड़े इसके आसपास आते हैं वो सोचते हैं मैं भी जलूँ और मेरा भी बखान हो चौतरफा, ये इसके किनारे किनारे आते रहते हैं और इसमें क्या होते हैं, जल जाते हैं, अपने प्राणों का बलिदान दे देते हैं। लेकिन समाज के व्यक्ति, समाज के लोग इस पर ध्यान नहीं देते कि वहाँ पर एक पतंगा भी जल रहा है, एक कीड़ा भी जल रहा है। समाज के लोग यह ध्यान देते हैं कि वहाँ पर दीपक जल रहा है, वहाँ पर बत्ती तेल के माध्यम से सारी बातें जल रही हैं, लेकिन वहाँ पर पतंगा भी प्रकाश के लिए जलना चाहता है। वह भी चाहता है कि मेरा जीवन जो है वह जो है मनुष्यों के हित में लग जाए, मनुष्यों के लिए लग जाए, उसके लिए मैं अपने प्राणों का बलिदान दूँ, ऐसी बातें कही जाती हैं। तो इसी प्रकार से एक बात यहाँ पर इस शीर्षक के माध्यम से समझाया गया है कि एक जैसे उर्मिला जी को आप जानते हैं, लक्ष्मण जी की पत्नी का नाम उर्मिला जी था, उर्मिला माता। तो उर्मिला जी जो हैं वो लक्ष्मण जी की पत्नी हैं और लक्ष्मण जी कौन है, रामचंद्र जी के भाई हैं छोटे। अब यहाँ पर लक्ष्मण जी कहाँ चले गए हैं, वनवास चले गए हैं, चौदह वर्ष का वनवास कैकेयी ने मांग लिया था महाराज दशरथ से। अब यहाँ पर जो है उर्मिला जो है यहीं पर है घर पर, और महाराज लक्ष्मण जो है वन में है। चौदह वर्ष का जो है एक प्रकार से दूरी है। अब यहाँ पर उर्मिला जी जो है एक प्रकार से तड़पती हैं, तो लक्ष्मण के त्याग को, लक्ष्मण जी को त्याग को पूरा संसार समझता। तो लक्ष्मण जी दीपक के कार्य हैं, क्योंकि लक्ष्मण जी ने त्याग किया, घर का त्याग किया, वनवास में रहते हैं। लेकिन जो उर्मिला माता जी हैं वह भी किसी वनवास से कम नहीं। वो कहती कि चहर दीवारी जो है यह मुझे भांपती नहीं है। यहाँ पर वो एक दीपक जलाए हुए अपने आंचल से हमेशा उसको बचाए रखती है कि हमारे पति का प्राणों का एक प्रकार से हमारे प्राण है, उसी को देखती रहती है हमेशा। और एक प्रकार से कितना बड़ा त्याग करती हैं अपने पति के लिए, चौदह वर्ष। आज देखते हैं जैसे कि अगर आप देखते होंगे कि पति परदेश में हो तो कहते हैं कि नहीं मुझे भी परदेश ले चलो। इस प्रकार से आज चौदह वर्ष, आज की परिप्रेक्ष्य में बात बातें बता रहा हूँ, अगर चौदह वर्ष किसी का पति अलग चला जाए तो क्या वह स्त्री रह पाएगी? बिल्कुल नहीं रहेगी। तो ऐसे में उर्मिला जी का बड़ा कितना बड़ा त्याग था। तो उर्मिला जी को यहाँ पर पतिंगे से तुलना की गई कि पतिंगा जलता है लेकिन समाज में उसकी वैल्यू नहीं है। इसी प्रकार सुमित्रा जी का नाम लुप्त हो गया, ठीक, ये बातें बताई गई। वहीं पर आप देखते होंगे मैथिली शरण गुप्त जी ऐसी रचनाओं लिखते हैं जैसे कि माता सीता पर उन्होंने लिखा था कि जो है मेरी कुटिया में राजभवन मन भाया, ठीक, सम, उसको हमने समझा दिया विस्तार से। दोनों ओर प्रेम पलता, यही बातें हैं, आपने समझ लिया। दोनों ओर प्रेम पलता है मैं कभी वाणिज्य वृत्ति। नेक्स्ट प्रश्न है, मेरी कुटिया में राजभवन मन भाया किसकी उक्ति है? मेरी कुटिया में राजभवन मन भाया सीता जी कहती हैं। और कब कहती हैं सीता जी? वन में रहती हैं, जंगल में रहती हैं सीता जी, वनवास हो जाता है, वहाँ पर मृगशाला पर आसानी से बैठती हैं। तो वह कहती हैं कि जो वहाँ पर कालीन की चद्दर बिछी रहती है अयोध्या के राजमहल में, वह मुझको अच्छी नहीं लगती। हे स्वामी, मेरी कुटिया में ही जो है राजभवन मन भाता है। मतलब कि जो राज्य का सुख है, जो राजभवन का सुख है, ये मुझे कुटिया में ही मिल रहा है। जो वहाँ पर कालीन की चद्दर पर मिलता था वो यहाँ पर हमको मृगशाले पर मिल रही। इस प्रकार से कहती हैं। कंद मूल फल यहाँ पर मिलते हैं, तमाम प्रकार की चीज़ें बताती हैं माता सीता। तो ये सारी बातें होती हैं, ठीक। अगला प्रश्न है, वन देव देवियाँ अतिथि हैं मेरे, किसने कहा है? वन देव देवियाँ अतिथि हैं मेरे, यह बातें सीता जी ने बताई है। मेरी कुटिया में राजभवन मन भाया। आप कविता पढ़ने के लिए बीए के रिकर चैनल पर जा सकते हैं, आसानी से वहाँ पर कविता और उसकी जो है जो है उसके बारे में आपको सही तरीके से समझा दिया गया है, ठीक, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है आपका, आनंद हमारे अधीन रहता है, किसने कहा है? भगवान श्री रामचंद्र जी ने कहा है कि आनंद हमारे अधीन रहता है, बस उसकी जो आनंद होता है उसको अपने अधीन बनाना चाहिए, ठीक, ध्यान रखेंगे यह बात। तो आनंद को कहीं ढूंढने की आवश्यकता नहीं, आनंद आपके अधीन होता है, आप खुद में स्वतः में सुखी रह सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने आ गया। अगला प्रश्न आ चुका है जयशंकर प्रसाद जी को लेकर के। अगला प्रश्न चौबीस नंबर, जयशंकर प्रसाद वाराणसी के किस सुविख्यात घराने के सदस्य थे? तो सुघनी साहू परिवार में इनका जन्म हुआ था प्रसाद जी का। ध्यान रखें, सुघनी साहू परिवार में प्रसाद जी का क्या हुआ था? जन्म हुआ था, ध्यान रखेंगे इतनी बात। प्रसाद जी जो थे छायावाद के कौन हैं? उन एक उन चारों नायकों में से एक हैं। छायावाद के हिसाब से देखा जाए तो छायावाद में प्रसाद जी का नाम अग्रणी लिया जाता है। छायावाद के एक प्रकार से स्तंभों में से एक हैं। आपसे एग्जाम से पूछा जाए कि छायावाद के चार स्तंभ कौन कौन से हैं, तो प्रसाद पंत निराला हैं, ध्यान रखेंगे बातें, ठीक। तो प्रसाद पंत निराला कौन है? छायावाद के चार स्तंभ हैं। छायावाद के एक प्रकार से ब्रह्मा विष्णु महेश कहे जाते हैं प्रसाद पंत निराला। और छायावाद की दुर्गा किसे कहा जाता है? महादेवी वर्मा जी को कहा जाता है। इन सभी बातों को आपको ध्यान रखना है, ठीक।
तो जयशंकर प्रसाद जी का जन्म कब हुआ, जो है कब हुआ था जन्म, आप लोग बताने का प्रयास करें उनका जन्म कब हुआ था, उनकी आयु कितने वर्ष की थी और उनकी मृत्यु किस रोग के कारण से हुई थी, इसको भी कमेंट सेक्शन में आप लोग लिख के बताने का प्रयास करें। तो जयशंकर प्रसाद वाराणसी के निकट सुविख्यात उनका घराना था, सुंघनी साहू परिवार में इनका जन्म हुआ था। पच्चीसवां नंबर प्रश्न है कि प्रसाद जी की प्रथम रचना कब प्रकाशित हुई, तो इनकी प्रथम रचना उन्नीस सौ छः ईस्वी में प्रकाशित हुई, यह बात आपको ध्यान रखनी है। कब? उन्नीस सौ छः ईस्वी में इनकी प्रसिद्ध रचना प्रकाशन में आई। बनारस के भारतेंदु पत्र में प्रकाशन हुआ इसका। बनारस के किसमें प्रारंभ हुआ, जो है प्रकाशन हुआ इसका, <clears throat> हमने आपको बता दिया, बनारस के भैया, बनारस के भारतेंदु पत्र में प्रकाशन हुआ। अगला प्रश्न है चौबीस नंबर, जयशंकर प्रसाद के, हाँ तो हमने बता ही दिया आपको। अगला प्रश्न है छब्बीस नंबर क्वेश्चन देखने का प्रयास करें, प्रसाद जी किस मासिक पत्रिका का संपादन प्रकाशन करते थे? इंदु नामक पत्रिका का संपादन प्रसाद जी किया करते थे। इनकी रचनाओं में अगर बात की जाए, प्रसाद जी बड़े ही जो है धीर वीर के रूप में हमारे सामने आते हैं। प्रसाद जी के बारे में अगर बताया जाए तो इन्होंने तमाम सारी, जैसे कि सौंदर्य चेतना की दृष्टि से देखा जाए तो इन्होंने कहा, नीला नील परिधान बीच सुकुमार, खिल रहा मृदुल अधखुला अंग, खिले हों ज्यों बिजली के फूल, मेघ बन बीच गुलाबी रंग। मतलब ये जो है मनु और श्रद्धा बैठे हुए हैं, श्रद्धा का एक प्रकार से नीला नीला नीले जो है कपड़े में बैठी है श्रद्धा, और श्रद्धा मनु जो है इस पृथ्वी के पहले जो है स्त्री और पुरुष हैं, दोनों लोग बैठे हैं और आ, जो है मनु जो है श्रद्धा के कपड़े को देख रहे हैं, उनके एक प्रकार से पैर के पास उनका थोड़ा सा वस्त्र जो है फटा हुआ है श्रद्धा का, उसी को देखते हैं और उसी में से जो है श्रद्धा का जो फटा हुआ नीला वस्त्र है उसमें से उनकी जो त्वचा है गुलाबी रंग की दिखाई पड़ती है। उसी को देख करके जो है मनु जो है कहते हैं कि नील परिधान बीच सुकुमार, खुल रहा मृदुल अधुकला अंग। इस प्रकार से कहते हैं कि जिस प्रकार से बादल जो होते हैं, जिस प्रकार से कि खिले हों ज्यों बिजली के फूल, मेघ बन बीच गुलाबी रंग, जिस प्रकार से मेघ के बीच में, बादलों के बीच में, इस नीले बादलों के बीच में जो बिजली चमक रही है गुलाबी गुलाबी, जिस प्रकार से बिजली की चमक है, ठीक उसी प्रकार से नीले बितान में, नीले वस्त्र के में के अंतर्गत जिस प्रकार से वहाँ पर आकाश में बिजली चमक रही है गुलाबी रंग की, उसी प्रकार से नीले वस्त्र के अंतर्गत तुम्हारी त्वचा चमक रही है, इस प्रकार से उनका बखान करते हैं। ये बातें यहाँ पर बताई गई। ठीक वहीं पर और प्रसाद जी की प्रेम भावना को देखा जाए तो वो उन्होंने कहा कि वह लीला जिसकी विकासमयी, वह मूल शक्ति की प्रेम कला, उसका संदेश सुनाने को संस्कृत में मतलब संस्कृत में आई यह अम, जो है यह अमला। इसी प्रकार से और भी बातें इन्होंने बताया कि दया माता ममता लो आज, मधुरिमा लो आघात विश्वास, मेरा हृदय रत्न निधि स्वच्छ तुम्हारे लिए खुला है पास। इस प्रकार से बहुत सारी चीज़ें इन्होंने बताई। कौन हो तुम बसंत के दूत, बिरस पतझड़ में अति सुकुमार, घन तिमिर में चपला की रेख, तपन में शीतल मंद बयार, ऊषा की पहली रेखा कांत, माधुरी में भीगी पर भरमोद, मद भरी जैसे उठे सलज्ज भोर की तारक धुत की गोद। इसी प्रकार से बहुत सारी नारी, नारियों के प्रति तो इनकी भावना को देखिए, इन्होंने कहा कि नारी तुम केवल श्रद्धा हो, विश्वास रजत नग पग तल में, नीर स्रोत बहा करो जीवन के सुंदर समतल में। कभी ये सारी बातें अगर आपसे आ जाएं आपके एग्जाम्स में, यह बातें किसने कही हैं, यह चीज़ें किसने कही, आचार्य जो आचार्य बोल रहे हैं, जयशंकर प्रसाद जी ने बातें बताई हैं। आप लोग कमेंट सेक्शन में बताने का प्रयास करें, बिल्कुल आप लोगों के करेक्ट आंसर है, सभी लोगों के करेक्ट आंसर आ रहे हैं जयशंकर प्रसाद जी के जन्म को लेकर के। ठीक, चले कितने वर्ष जीते जी ये? सैंतालीस अड़तालीस साल, बिल्कुल। क्षय रोग से इनका जो है निधन हुआ था। ठीक, चले आगे बढ़ते हैं। प्रसाद जी की प्रथम रचना कहाँ प्रकाशित हुई? बनारस के जो है पत्र में प्रकाशित हुई, भारतेंदु पत्र में 1906 में। सुघनी साहू परिवार से बिलोंग करते थे। इनकी मृत्यु क्षय रोग से हुई थी। सैंतालीस अड़तालीस वर्षों तक जिंदा रहे थे। प्रसाद जी किस मासिक पत्रिका का संपादन करते थे? तो इंदु नामक पत्रिका का संपादन करते थे। अगला प्रश्न आपसे पूछा सकता है, प्रसाद की ब्रजभाषा में किस उपनाम से लिखते थे? तो प्रसाद जी ब्रजभाषा में कलाधर नाम से लिखते थे, कलाधर। ठीक, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है, प्रसाद जी की प्रथम पुस्तककार रचना के प्रसाद जी को प्रथम पुस्तककार रचना के रूप में किसे अधिमान्यता प्राप्त हुई? तो उर्वशी इनकी रचना है, उसको पुस्तक के रूप में जो है बातें जो है एक प्रकार से मान्यता मिली। ठीक, ध्यान रखेंगे ये बातें। और चलें और आगे बातें की जाएं, मानवतावादी दृष्टिकोण भी इनके अंतर्गत व्याप्त थी। कहते हैं मानवतावादी दृष्टिकोण को लेकर के कि चेतना का सुंदर इतिहास, अखिल मानव भावों का सत्य, विश्व विश्व के हृदय पटल पर दिव्य अक्षरों से अंकित हो नित्य। इस प्रकार से बातें। जयशंकर प्रसाद एक प्रकार से छायावाद के उन नायकों में से एक हैं, बहुत ही प्रखर प्रतिभापुंज हैं, चौमुखी प्रतिभा संपन्न हैं। जितने भी समय ये रहे हैं, मतलब कि कम एज, मतलब कि बहुत जल्दी भगवान के प्यारे हो गए जयशंकर प्रसाद जी, लेकिन उतने ही समय में इन्होंने बहुत हिंदी को एक प्रकार से समृद्ध किया, बढ़ाया, काव्य को आगे बढ़ाया। ठीक, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है, कबीर प्रसाद ने उर्वशी को क्या कहा है? तो कबीर प्रसाद ने उर्वशी को क्या कहा है? अपना प्रथम परिश्रम कहा है। उर्वशी जो इनकी रचना है उसको उन्होंने क्या कहा है? उर्वशी जो उनकी प्रथम पुस्तक रचना है उसको उन्होंने क्या कहा है? अपना प्रथम परिश्रम कहा है और पाठकों के लिए प्रथमोपहार कहा है। तो आपसे पूछेगा प्रसाद जी की किस रचना को प्रथमो पाठकों के लिए प्रथमोपहार कहा जाता है? उर्वशी को। और आपसे पूछेगा कि प्रसाद जी की किस रचना को अपना परिश्रम उन्होंने पहला बताया है? तो उर्वशी को बताया। ठीक, उर्वशी रचना इनकी है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने आ चुका है, तीसवा नंबर, हिंदी साहित्य के अभिनव युग का आरंभिक इतिहास किसे कहा जाता है? हिंदी साहित्य के अभिनव युग का आरंभिक इतिहास किसे कहा जाता है? तो चित्राधार को कहा जाता है। किसको? चित्राधार को कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न, प्रसाद जी का खड़ी बोली में रूपांतरित प्रथम काव्य संकलन कौन सा था? तो ऐसी जो है प्रसाद जी की रचना जो खड़ी बोली में रूपायित हुई थी उसका प्रथम काव्य संकलन कौन सा है? कानन कुसुम है। कौन है? कानन कुसुम। नेक्स्ट प्रश्न है, किस साहित्यकार ने कामायनी को छायावाद का उपनिषद कहा? तो छायावाद का उपनिषद किसे कहा जाता है? कामायनी को। दूसरा रामचरितमानस किसे, किसे कहा जाता है? कामायनी को। आपसे एग्जाम में पूछेगा दूसरा रामचरितमानस किसे कहा जाता है, तो किसको? कामायनी को। आपसे पूछेगा कि छायावाद का उपनिषद किसे कहा जाता है? कामायनी को। ठीक, ध्यान रखेंगे।
कामायनी एक प्रकार से ऐसा महाकाव्य जिस प्रकार से जितनी ख्याति रामचरितमानस को प्राप्त है भक्ति काल में, उतनी ख्याति छायावाद में आधुनिक काल में प्राप्त है। किसको? छाया जो है भारतेंदु सॉरी जयशंकर प्रसाद जी की रचना क्या है उसकी, मतलब उनका नाम कामायनी, ठीक, ध्यान है उसको प्राप्त है। तो छायावाद का उपनिषद किसने कहा है कामायनी को? पंडित शांतिप्रिय द्विवेदी जी ने कहा है। अगला प्रश्न है तैंतीस नंबर, प्रसाद जी किस कृति पर मंगला प्रसाद पारितोषिक के उपहार होता है इसको उन पर उनको दिया गया? तो प्रसाद जी को किस कृति पर मंगला प्रसाद पारितोषिक प्रदान किया गया? कामायनी महाकाव्य काव्य पर इनको मंगला प्रसाद पारितोषिक जो है इससे सम्मान से सम्मानित किया गया, ठीक, ध्यान रखेंगे। खिरे थे घुंघराले बाल, अंश अवलंबित मुख के पास, नील घनसावक से सुकुमार, सुधा भरने को विधुपास। कामायनी महाकाव्य काव्य में इतनी इतनी बातें अच्छी अच्छी लिखी गई, कभी आप पढ़िए उसके अर्थ को पढ़िए, इतनी कल्पनाएं इतनी अच्छी चीज़ें बताई गई हैं, आप कभी सोच भी नहीं सकते उतनी मधुरिमा और कहीं पर मिल सकती है आपको। Hindi Sahitya बहुत ही एक प्रकार से रुचिकर विषय वस्तु है, ठीक। अगर आप बीए करें Hindi Sahitya ना लें तो फिर एक प्रकार से आप समझिए बीए कर ही नहीं रहे। अगला प्रश्न है कामायनी किसकी और किस विधा की रचना? भैया कामायनी जयशंकर प्रसाद की रचना और एक प्रकार से महाकाव्य है यह, ठीक। अगला प्रश्न है कामायनी में कुल कितने सर्ग हैं? कामायनी में कुल कुल मिलाकर कितने सर्ग हैं? कामायनी में पंद्रह सर्ग हैं। कामायनी में कितने सर्ग हैं? पंद्रह सर्ग हैं। आपके पाठ्यक्रम में पूछे कामायनी का कौन सा सर्ग संकलित है तो लज्जा सर्ग संकलित है, ठीक। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपके सामने आ गया, कामायनी के प्रथम सर्ग का क्या नाम है? चिंता सर्ग। कामायनी के प्रथम सर्ग का क्या नाम है? चिंता सर्ग। कामायनी के प्रथम सर्ग का क्या नाम है? चिंता सर्ग। अगला प्रश्न है आपके आपके पाठ्यक्रम में कामायनी कौन सा सर्ग संकलित है? लज्जा सर्ग। सुमित्रानंदन पंत। नेक्स्ट आपके आ गए सुमित्रानंदन पंत। प्रकृति के सुकुमार कवि सुमित्रानंदन पंत जी का स्वागत करें आप सभी लोग। प्रकृति के लिए इन्होंने बहुत सारी बातें बताई है कि यह धरा का मुख्य कुरूप है, कुत्सित गर्हित उनका जीवन, सुंदरता का मूल्य वहाँ क्या जहाँ उदर है क्षुब्ध नग्नता। या इसी प्रकार से बहुत सारी, जहाँ दैन्य जर्जर असंख्य तन, पशु जघन्य क्षण करते यापन, कीड़ों से रेंगते मनुज निज, जहाँ अकाल वृद्ध है यौवन। पंत जी की काव्य यात्रा बहुत ही लंबी एक प्रकार से रही है और काव्य यात्रा में छायावादी कवियों में देखा जाए तो चतुष्ट में इनका महत्वपूर्ण स्थान है। चतुष्ट मतलब छायावाद के चार स्तंभों में से प्राकृतिक सौंदर्यवादी युग इनको कहा जाता है। छायावाद को पूछा था कि छायावाद को एक किसी नाम से और जाना जाता है, तो छायावाद को प्राकृतिक सौंदर्यवादी युग कहा जाता है। प्रगतिवाद को किसके नाम से? यथार्थवादी युग के नाम से जाना जाता है प्रगतिवादी को, ठीक, ध्यान रखेंगे। इसी प्रकार से आपसे पूछेंगे 1918 से लेकर के 1934 ईस्वी तक के समयकाल में इनकी रचनाएं बीड़ा, ग्रंथि, पल्लव, गुंजन, चार रचनाएं मुख्य रूप से आपके सामने आती हैं। इसी प्रकार से प्रगतिवाद में भी इनकी बहुत सारी रचनाएं आप देखने को मिलेंगी, जैसे 1935 से 1945 दशक के बीच, मतलब 1935 से 1945 इन दशकों के बीच में आप देखेंगे युगांत हो गया, युगबाणी हो गया, ग्राम्या हो गई, ये रचनाएँ हैं जो कि यथार्थवादी युग की लिखी गई रचनाएँ हैं। इसी प्रकार से आप देखेंगे अंतश्चेतनावादी युग में उन्नीस से 1948 के बीच का समयकाल जो है उसमें स्वर्ण किरण और स्वर्ण धूलि इन्होंने लिखी है। उसी में आप देखेंगे उन्नीस सौ उनचास ईस्वी के बाद रचनाएं उत्तरा हो गया, कला और बूढ़ा चांद हो गया, अत, जो है अंतिमा हो गई, और लोकायतन, चिदम्बरा और उसके बाद में अभिषेकिता और जो है समाधिता इत्यादि रचनाएं हुई हैं, जो कि एक प्रकार से सब में प्रकृति की कहीं ना कहीं पे यहाँ पर आप देख लेंगे सारी बातें पंत जी की यहाँ पर दिखाई पड़ेंगी। ठीक, प्रकृति एक प्रकार से इनके रोम रोम में भरी हुई थी और प्रकृति के साथ साथ इनमें कविता में बहुत ज़्यादा काल्पनिकता भी व्याप्त है, इस बात से भी आप जो है मना नहीं कर सकते। जैसे कि इन्होंने कहा, क्या कहा कि झालरदार गरारा पहने, स्वर्णिम कलियों के सज गहने, बूंदे कड़ी चुनरी पहरा, शोभा की लहरा सी लहरा, तारों की सी छाह सांवली। और आगे कहते हैं कि सीधे पग धरती न बावली, कोमलता के भार से भरी, अंग भंगिमा भरी जो है छरहरी। इस प्रकार से बातें बताते हैं। कहते हैं ये कि मखमली पेटियों सी लटकी, छीमियाँ छिपाए बीज लड़ी हैं। मटर के दाने को को लेकर के इन्होंने बातें बताई हैं। मटर की कली को देखा इन्होंने और उन तब कहा कि मखमली पेटियों से लटकी, छीमियाँ छिपाए बीज लड़ी। और इसी प्रकार से बहुत सारी बातें कि इन्होंने कहा, क्या कहा इन्होंने कि धूम धुआरे काजर कारे हम हम ही बिकरारे का बादर। क्या कहा, धूम धुआरे मतलब बादल की एक प्रकार से देखते हैं कि बादल घना आया है और एक प्रकार से सारी बातों को देखते हुए उन्होंने कहा कि धूम धुआरे काजर कारे हम ही बिकरारे बादर, मदन राज के वीर बहादुर पावस के उड़ते फड़धर। बादल के बारे में उन्होंने बताया। तो कुल मिलाकर के जो पंत जी हैं प्रकृति के सुकुमार कवि इनको कहा था, यह बात आपको जाननी अति आवश्यक है। अगर पहले प्रश्न आपको बता दें, अगला प्रश्न है आपका यहाँ पर पंत जी का जन्म कब हुआ था? पंत जी का जन्म मेरे प्यारे दोस्तों 21 मई को हुआ था और सन था 1990 का, अल्मोड़ा अल्मोड़ा जिले में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? अल्मोड़ा जिले में हुआ था, कसौनी नामक ग्राम में इनका जन्म हुआ था, ध्यान रखेंगे। उनतालीस नंबर प्रश्न है, पंत के माता पिता का क्या नाम था? तो पंत के माता का नाम क्या था? श्रीमती सरस्वती देवी था। और पिता का क्या नाम था? पिता का नाम पंडित गंगाधर दत्त था। क्या नाम था पिता का? पंडित गंगाधर दत्त। माता का क्या नाम था? श्रीमती सरस्वती देवी। नेक्स्ट प्रश्न है चालीस नंबर, पंत जी को किस महान कवि के साहित्य में विशेष दिलचस्पी थी? तो रविन्द्रनाथ टैगोर जी की जो रचनाएं होती थी उनका साहित्य जो है पंत जी पढ़ा करते थे, उसमें विशेष दिलचस्पी रखते थे। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, पंत जी को किस महान कवि के साहित्य में दिलचस्पी थी? रविन्द्रनाथ टैगोर। और अगला है, रूपाभ नामक पत्रिका कहाँ से प्रकाशित होती थी? तो का, काला कंकर मतलब जो अवध प्रांत में है, मतलब कि अवध क्षेत्र में से बिलोंग करता है, तो अवध से रूपाभ नामक पत्रिका प्रकाशित होती थी। नेक्स्ट है, पंत जी ने किसके साथ मद्रास में रहकर के सिनेमा चित्र कल्पना प्रस्तुत किया? तो नर्तक श्री उदय शंकर जी के साथ में रहकर के पंत जी ने क्या किया था, मद्रास में रहे और उन वहीं से सिनेमा चित्र कल्पना भी प्रस्तुत किया इन्होंने। नेक्स्ट है आपका, पंत जी को कविता करने की प्रेरणा कहाँ से मिली थी? तो प्रकृति निरीक्षण से इनको कविता करने की प्रेरणा मिली थी। प्रकृति निरीक्षण मतलब कि प्रकृति में इनको प्रकृति चीज़ें देखते रहे, उन्हीं से इन्हों इनको कविता करने की प्रेरणा मिली।
प्रकृति में हमेशा रमे रहे। नेक्स्ट है, पंत जी को उनकी किस कृति पर भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ था? तो पंत जी को एक प्रकार से उनकी एक कविता है, उनकी उनकी रचना है, एक उनकी कृति है चिदम्बरा, उन इस पर इनको उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में क्या मिला? ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला। तो आपसे पूछेगा भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में चिदम्बरा पर किसको मिला? तो पंत जी को मिला। या पंत जी को उनकी किस कृति पर भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो चिदम्बरा पर। कब किया गया? उन्नीस सौ अड़सठ में। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है आपका, अगला प्रश्न है पैंतालीस नंबर। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन है भैया कि पंत का काव्य संग्रह गुंजन का प्रकाशित हुआ, तो उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी में गुंजन इनका काव्य संग्रह जो कि प्रकाशित हुआ। काव्य संग्रह का मतलब होता है कविताओं का संग्रह, मतलब कविताओं का, बहुत सारी कविताओं का इकट्ठा करके एक पुस्तक बनाई जाती है, उसी को हम काव्य संग्रह कहते थे। अगला है छियालीस नंबर, पंत जी का देहावसान मतलब इनकी मृत्यु कब हो गई थी? उनतीस दिसंबर उन्नीस सौ सतहत्तर में इनकी मृत्यु हो गई थी, ठीक, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है पंत जी पंत जी के एकमात्र उपन्यास का क्या नाम था? पंत जी के एकमात्र उपन्यास का क्या नाम था भैया, बताने का प्रयास करें। पंत जी का एकमात्र उपन्यास जिसका नाम क्या था, बताने का प्रयास करें। पंत जी, सुमित्रानंदन पंत जी के मात्र एक उपन्यास, उन्नीस सौ में जन्म हुआ था पंत जी का, और कब इनकी मृत्यु हुई थी? उन्नीस सौ सत्तर, उन्नीस सौ सत्तर ईस्वी के आसपास। उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी में उनतीस दिसंबर को इनकी मृत्यु हुई थी। तो लगभग सतहत्तर सालों तक इनकी जो है ज़िंदगी रही और उसमें इन्होंने हिंदी साहित्य को अमूल्य निधि प्रदान की है। ठीक, पंत जी एकमात्र उपन्यास का क्या नाम है उनके? हार नाम है, जो कि उन्नीस सौ साठ में प्रकाशन में आया। नेक्स्ट है अड़तालीस नंबर क्वेश्चंस, लोक जीवन का महाकाव्य लोकायतन जो कि कब प्रकाशित हुआ, पूछा जा रहा है। उन्नीस सौ चौंसठ में प्रकाशित हुआ। ध्यान से सुन लीजिए इन सभी बातों को, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आप ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्न यहाँ से बहुत मात्रा में आपसे पूछे जाएंगे यहीं से। ठीक, आपसे पूछेगा कि लोक जीवन का महाकाव्य लोकायतन का प्रकाशित हुआ उन्नीस सौ चौंसठ में, आपका ऑप्शन उन्नीस सौ पैंसठ, छाछठ, सड़सठ ऐसे दे देगा, यानी उन्नीस सौ चौंसठ चौंसठ। क्या अगला प्रश्न है, पंत जी को किस कृति पर सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार दिया गया? सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार से सम्मानित किया गया किस कृति पर? तो लोकायतन पर दिया गया, लोकायतन पर दिया गया। उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में इसका प्रकाशन होता है और इसके एक साल के बाद में उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में इस पर जो है पंत जी को सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ठीक है, बात ध्यान रखेंगे। सुमित्रानंदन पंत के बचपन का क्या नाम था? तो गोसाई दत्त। इनके बचपन का क्या नाम था? गोसाई दत्त। सुमित्रानंदन पंत जी के बचपन का क्या नाम था? गोसाई दत्त। सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है, जितने भी हमारे लोग हमारे साथ नए जुड़े हैं सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। एक बार सभी लोग वीडियो को लाइक करिए, अगर वीडियो में मजा आ रहा है, सेशन अगर अच्छा लग रहा है भैया तो वीडियो को लाइक करें और वीडियो को शेयर करें सभी लोगों के पास, सेशन में मजा आएगा। इसी प्रकार से कल एजुकेशन की वीडियो आपके सामने लाने का प्रयास करूँगा। ओके, अगला प्रश्न है आपका का, जो है कालाकांकर में पंत जी की कुटिया का क्या नाम था? तो कालांकर में जो है उनकी कुटिया का क्या नाम था? नक्षत्रलोक इनकी कुटिया का नाम था। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन, नक्षत्रलोक किसकी कुटिया का नाम नक्षत्रलोक था? तो जो है पंत जी की कुटिया का नाम नक्षत्रलोक था। कहाँ पर रहते थे? कालांकर में रहते थे। ठीक, अगला प्रश्न है पंत क्या है, अगला प्रश्न आपके सामने कि पंत मान ग्रंथ रूप जो है रूपांबरा का संपादन किसने किया था? तो सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय जी ने किया था, ठीक, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, मतलब जो अज्ञेय जी हैं यह भी एक प्रकार से इन्होंने, चूँकि ये प्रकाशन ये के किससे करते थे, ये एक प्रकार से तार सप्तकों का प्रकाशन करते थे। विभिन्न तार सप्तक आते रहे हैं समय समय पर, अभी बातें आपको बता दूंगा, ठीक। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है आपका, आपके पाठ्यक्रम में पंत जी की कौन कौन सी कविताएं संकलित हैं? तो आपके पाठ्यक्रम में पांच कविताएं संकलित हैं, प्रथम रश्मि, नौका विहार, परिवर्तन, आ धरती कितना देती है, ताज। अगला प्रश्न है आपका चौ चौवन नंबर क्वेश्चन, प्रथम रश्मि कविता में कवि अली के कहाँ बंदी होने की बात करता है? तो कहाँ पर? कमल क्रोड में। प्रथम रश्मि कविता में जो अली है, अली माने भंवरा होता है, भंवरा जो होता है कहता है कि काश ऐसा हो कि रात में क्या हो, मैं जा कर के गुलाब में बैठूं, मतलब जो सायंकाल हो उसमें बैठूं, और तब सायंकाल में गुलाब क्या होता है, बंद हो जाता है। जब गुलाब बंद होता है तो उसी पंखुड़ी में अंदर बैठा रहूं और उसका रस पान करता रहूं, जब सुबह हो तब मैं निकलूं, इस प्रकार से। तो यहाँ पर देखें तो अली जो है क्या बंदी होने की बात करता है, उसके कमल क्रोड में, क्रोड मतलब अंदर। अगला प्रश्न देखें, अगला प्रश्न है पंत जी नौका विहार शीर्षक कविता उनके किस काव्य संग्रह से ली गई है? तो गुंजन से लिया गया। गुंजन क्या काव्य संग्रह है, उसी से एक कविता है नौका विहार, उसी शीर्षक से ली गई। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने आ चुका है। अगला प्रश्न है छप्पन नंबर, नौका विहार कविता की सर्वाधिक महत्वपूर्ण विशेषता क्या है? इसकी विशेषता है कि इस कविता में, इस कविता की जो प्रकृति है उस प्रकृति के प्रकृति क्या किया गया, उस प्रकृति का सुरम्य वातावरण जो है प्रस्तुत किया गया है, उसका चित्रण भी एक प्रकार से बहुत अच्छे तरीके से किया गया है और साथ ही साथ अंत में जीवन की नश्वरता का विवेचन करते हुए समाप्त हो जाती कविता। मतलब कविता की प्रकृति जो है, प्रकृति के सुरम्य वातावरण के चित्रण से प्रारंभ होती कविता और अंततः जीवन की नश्वरता के साथ समाप्त हो जाती कविता। नेक्स्ट प्रश्न है आपका, नौका विहार कविता में तनवंगी गंगा की सैया पर शायित है, तो सैकत बालू की सैया पर। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने है, कभी गंगा बिहार हेतु नाव लेकर के कब चला? तो चांदनी रात के प्रथम पहर में चला। नेक्स्ट प्रश्न है, आ धरती कितना देती है कविता पंत जी के किस काव्य संग्रह से ली गई है? तो बाणी से ली गई। नौका विहार गुंजन से ली गई है, ध्यान रखेंगे। आ धरती कितना देती है, बाणी से संग्रह से काव्य संग्रह जो की है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, कवि ने अपने बाल्य बाल्यकाल में धरती में क्या बोया था? साठ नंबर क्वेश्चन है, कवि ने अपने बाल्यकाल में धरती में क्या बोया था? तो उसने कवि ने धरती में पैसे बोए थे। नेक्स्ट प्रश्न है, कवि किस तिथि को नौका विहार के लिए गया था? दसवीं तिथि को गया था। अगला प्रश्न है, कवि परिवर्तन की उपमा किसे दे, देता है, किससे मतलब देता है? तो सहस्त्र फण वासुकी से देता है। सहस्त्र फण मतलब सहस्त्र माने होता है सौ, फण मतलब होता है फन, वासुकी मतलब क्या होता है नाग, तो वासुकी नामक नाग के सहस्त्र फन थे, मतलब सौ से अधिक फन थे, उसी के द्वारा क्या किया गया था, समुद्र मंथन किया गया था। तो कवि जो है परिवर्तन की जो उपमा देता है वह जो है सहस्त्र फण वाले वासुकी से देता है। नेक्स्ट प्रश्न है, कवि परिवर्तन के समाधि स्थल को कैसे व्यक्त करता है?
तो कैसे करता है? नैस गगन सा कहकर के बताता है समाधि स्थल को कि नैस गगन है, नैस गगन सा है समाधि स्थल। अगला प्रश्न है, कवि परिवर्तन के परिहास को क्या कहता है? काल का अक्रूर भ्रुकुटी विलास बताता है। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रकृति परिवर्तन का कठोर कटाक्ष कैसा है? तो अखिल प्रलयंकर है। क्या है? अखिल प्रलयंकर है। ओके, ध्यान रखेंगे इतनी बातें। ये सारे क्वेश्चंस हो गए जो कि सुमित्रानंदन पंत जी से संबंधित थे। अब आगे के जो प्रश्न होंगे आपके अगले जो आपके कवि हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, उनसे लेकर कुछ बातें आपको बताने का प्रयास करूंगा। सुमित्रानंद सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की जब बात आती है तो आपको सबसे पहले एक कविता याद आती होगी बचपन की, कि वह आता दो टूक कलेजे का करता पछताता पथ पर, साथ दो बच्चे भी है जो सदा हाथ फैलाए, बाएं से मलते हुए पेट को चलते और दाहिना दया दृष्टि पानी की ओर बढ़ाए, भूख से सूख ओठ जब जाते, दाता भाग्य विधाता से क्या पाते, घोटा सो के पीकर रह जाते। इस प्रकार से कविता है, बहुत ही एक प्रकार से गरीबी की बातें। इन सभी में जितने भी छायावादी कवियों को आप देखेंगे व्यक्तित्ववादी हैं ये लोग। आपसे पूछेगा कि जो छायावादी कविताएं कैसी है, तो व्यक्तित्ववादी, मतलब कि ये खुद की फीलिंग्स को शेयर करते थे। छायावादी जो कवि लोग होते थे खुद की फीलिंग्स को साहित्यिक कलम प्रदान करते थे, साहित्यिक दृष्टि देते थे। ठीक, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का जन्म कब हुआ था? 21 फरवरी को अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में हुआ था इनका जन्म। कब हुआ था सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का जन्म भैया? इनका जन्म 21 फरवरी अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में हुआ था। कहाँ पर? मेदिनीपुर में हुआ था। मृत्यु कब हुई थी? 15 अक्टूबर उन्नीस सौ इकसठ को हुई थी। कहाँ पर? प्रयागराज में। इनके पिता का क्या नाम था? राम सहाय त्रिपाठी था। आगे बात करते हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की प्रथम काव्यकृति का नाम क्या था? प्रश्न पूछा गया आपसे। छाछठ नंबर प्रश्न देखिए, निराला जी की प्रथम काव्यकृति का क्या नाम है? अनामिका उस उनके प्रथम काव्यकृति का नाम है। तो आपसे पूछेगा निराला की प्रथम काव्यकृति कौन सी है? आपको ऑप्शन में बहुत सारी उनकी रचनाएं देगा, लेकिन कौन सी है? अनामिका है, ध्यान रखेंगे। मैं सोचिए कि निराला जी का प्रथम कौन है काव्यकृति? अनामिका जी है, मतलब सॉरी अनामिका जो है कृति उनकी है, ठीक, ध्यान रखेंगे अनामिका जी ने। नेक्स्ट प्रश्न है, निराला ने महादेव प्रसाद सेठ के किस पत्र का संपादन एक वर्ष तक किया? निराला जी ने महादेव प्रसाद सेठ जी जी थे, उनके पत्र का संपादन एक वर्ष तक किया था, तो उस किस पत्रिका का संपादन किया था? तो भैया मतवाला। अगला प्रश्न है, निराला ने गंगा पुस्तक माला में किसके साथ काम किया? तो श्री दुलारे भार्गव, दुलारे लाल भार्गव जी के साथ किया था। निराला जी ने गंगा पुस्तक माला में एक साथ कार्य किया था। नेक्स्ट प्रश्न है उनहत्तर नंबर, आपके पाठ्यक्रम में निराला जी की कौन कौन सी कविताएं संकलित है? तो भैया पहली है जूही की कली, दूसरी है बादल लाख फर्स्ट, तीसरी है जागो एक बार फिर फर्स्ट, और चौथी है आपकी दान, और पांचवा स्नेह निर्झर बह गया। क्या बताते हैं? ये कहते हैं कि स्नेह निर्झर बह गया, रेत ज्यों तन रह गया, आम की यह डाल जो सूखी दिखी, कह रही है अब यहाँ पिक या सिखी नहीं आते। पिक या सिखी मतलब क्या होता है? जो एक प्रकार से पंक्षी होते हैं उनके बारे में बातें बताई जाती हैं। तो ये बातें यहाँ पर बताई गई। अगला प्रश्न है आपसे, कवि और निराला जी ने जूही की कली के कहाँ सोने की बात कही है? तो बिजन ब, जो है बिजन बन बल्लरी पर सोने की बात कही जूही की कली को। अगला प्रश्न आपके सामने, अगला प्रश्न है, जूही की कली के जो है, जूही की कली में जिस रात का उल्लेख है वह कैसी है? तो वासंती निशा है। वह कैसी है? वासंती निशा माने रात होती है, तो वासंती निशा है। नेक्स्ट प्रश्न है, जूही की कली शीर्षक कविता निराला के किस काव्य संग्रह में संग्रहित है? तो परिमल में संग्रहित है। नेक्स्ट है आपका, कली को प्रिय आगमन का पता जो है क्यों चला? तो वह सो रही थी इसलिए उसको चला। पता क्यों नहीं चला? देखिए यहाँ पर क्यों नहीं चला, यही मैं आज आपको समझा रहा था उसमें कि किन किन बातों का ध्यान रखें। तो उसमें हमने एक बात ये भी बताई थी, एक वीडियो हमने जो बताया था आपको कि देख लीजिएगा परीक्षा के अंतिम समय में क्या करना है। वहाँ पर मुझे दिक्कत हुई, मतलब कि क्या होती थी एग्जाम्स में जब आप जाएंगे तो आपको ये नहीं वाला जो शब्द है वो नहीं दिखेगा, ठीक, क्योंकि वहाँ पर नहीं लिखा है। तो कली को प्रिय आगमन का पता क्यों नहीं चला? क्योंकि वह सो रही थी इसलिए नहीं चला। नेक्स्ट प्रश्न चौहत्तर नंबर, कवि कली के नेत्रों को कैसे अभिव्यक्त करता है? हाँ, तो मैं आपको बता रहा था कि जो है जूही की कली में जिस रात का उल्लेख है वह कैसी थी? तो वह बासंती निशा थी, इसको हमने आपको बता ही दिया। अगला प्रश्न है बहत्तर नंबर कि जूही की कली, क्या प्रश्न है अगला, चलें देखने का प्रयास करें आप सभी लोग। अगला प्रश्न है, जूही की कली शीर्षक कविता निराला के किस काव्य संग्रह से संग्रहित है? तो परिमल से है। अगला प्रश्न है, कली को तिहत्तर नंबर, कली को प्रिय आगमन का पता क्यों नहीं चला? क्योंकि वह सो रही थी। कवि कली के नेत्रों से कैसे अभिव्यक्त करता है? तो निद्रालस बंकिम विशाल। ओके, नेक्स्ट प्रश्न है पचहत्तर नंबर, कविवर निराला का देहावसान कब हुआ था? पंद्रह अक्टूबर उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी को। हमने आपको बता ही दिया था जन्म कब हुआ था, अठारह सौ निन्यानवे में हुआ था। इक्कीस फरवरी को मेदिनीपुर में। मृत्यु कब? पंद्रह अक्टूबर उन्नीस सौ इकसठ में प्रयागराज में हुई थी। पिता राम सहाय त्रिपाठी इनके नाम था उनका। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, बादल लाख फर्स्ट कविता का संकलन किस संग्रह से हुआ है? परिमल से हुआ है। जागो फिर एक बार कविता का संकलन किस कृति से हुआ है? तो यह भी परिमल नामक काव्य संग्रह से हुआ है। वहीं स्नेह निर्झर बह गया संज्ञक कविता निराला के किस काव्य संग्रह से है? तो यह अणिमा नामक काव्य संग्रह से स्नेह निर्झर बह गया जो संज्ञक कविता है या ली गई, मतलब कि संज्ञक मतलब होता है नाम वाली, तो स्नेह निर्झर जो बह गया कविता की किस नाम, मतलब कि किस कविता संग्रह से ली गई है, किस काव्य संग्रह से? तो अणिमा नामक काव्य संग्रह से, जबकि बादल लाख फर्स्ट, जागो फिर एक बार फर्स्ट, ये सब परिमल से ली गई हैं। वहीं अगला प्रश्न है आपका सेवेंटी नाइन नंबर, स्नेह निर्झर बह गया, स्नेह निर्झर बह जाने के बाद तन कैसा रह जाता है? तो रेत की भांति रह जाता है। किसके भांति? रेत की भांति, बालू की भांति। जैसे बालू में पानी एक बूंद भी नहीं रहता, ठीक, ध्यान रखेंगे तो इसी प्रकार से। अगला है आपके रामधारी सिंह दिनकर। अगला प्रश्न है अस्सी नंबर, दिनकर जी का जन्म कब हुआ था? रामधारी सिंह दिनकर का जन्म कब हुआ था? तेईस सितंबर उन्नीस सौ आठ ईस्वी को रामधारी सिंह दिनकर जी का जन्म हुआ था। आपसे एग्जाम से पूछा सकता है। अगला प्रश्न, दिनकर का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो दिनकर का जन्म बिहार प्रांत के मुंगेर जिले के सिमरिया नामक गांव में हुआ था। यहाँ पर बिहार प्रांत के मुंगेर जिले के सिमरिया नामक गांव में जो है पंत जी का जन्म हुआ था। कब हुआ था? तेईस सितंबर उन्नीस सौ आठ ईस्वी को, ठीक।
आगे बढ़ते हैं, बयासी नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, दिनकर के पिताजी का क्या नाम था? बाबू रवि सिंह इनके पिता का जी का नाम था। तिरासी नंबर क्वेश्चन, दिनकर का पूरा नाम क्या था? तो रामधारी सिंह दिनकर इनका पूरा नाम है, दिनकर इनका उपनाम है। दिनकर मतलब क्या होता है? दिनकर भगवान सूर्य के पर्यायवाची। दिनकर मतलब होता है दिन करने वाला, तो अंधेरे में मतलब उजाला करने वाला, अंधेरे में उजाला करने वाला या दिन करने वाला, या फिर एक प्रकार से किसी प्रकार की प्रतिष्ठा खोई हुई है समाज में, हिंदी साहित्य को एक प्रकार से दिन में उजाला करने वाले ये हैं, जो है एक प्रकार से सोई हुई जनता को जगाने वाले हुंकार, रेणुका, तमाम सारी रचनाएं इन्होंने लिखी जिसमें ऐसे कार्य किया है। तो दिनकर किस युग के कवि हैं? तो दिनकर छायावाद उत्तर, मतलब छायावाद उत्तर मतलब क्या होता है? छायावाद उत्तर, छायावाद के बाद के हैं ये कवि, ठीक। उत्तर मतलब क्या होता है? बाद में, तो छायावाद के बाद वाले कवि, इसी को छायावाद उत्तर युग कहते हैं। अगला प्रश्न पचासी नंबर, दिनकर के, के दिनकर ने उच्च उच्च शिक्षा कहाँ से पाई? तो पटना कॉलेज से पाई, और बिहार प्रांत के मुंगेर जिले से थे चूँकि, इसीलिए पटना कॉलेज से इन्होंने पटना से जो है उच्च शिक्षा पाई। अगला है छियासी नंबर क्वेश्चन, दिनकर ने बीए का कब पास किया था? तो 1932 ईस्वी में इन्होंने बीए की परीक्षा उत्तीर्ण करी थी। नेक्स्ट प्रश्न है सतासी नंबर, दिनकर जी कब राज्यसभा का सदस्य इन्होंने मनोनीत किया गया इनको? ये राज्यसभा के सदस्य भी थे, तो राज्यसभा मतलब एक सांसद के रूप में वहाँ पर ये थे, और उन्नीस सौ बावन ईस्वी में इनको राज्यसभा का सदस्य मनोनीत किया गया था साहित्य के क्षेत्र से। क्योंकि कुछ राज्य मतलब कि कुछ ऐसे विद्वान लोग होते हैं जिनको विशेष क्षेत्रों से राज्यसभा में मनोनीत करता है राष्ट्रपति। राष्ट्रपति मनोनीत करते हैं, क्यों करते हैं? क्योंकि जैसे मान लेते हैं साहित्य में कोई प्रॉब्लम्स है तो उसको राज्यसभा में बताने बताएं ये लोग जा करके। इसी प्रकार से आप देखेंगे खिलाड़ी क्षेत्र से आप देखेंगे सचिन तेंदुलकर जी थे, ठीक। तो इन सभी को वहाँ पर राज्यसभा में सदस्य मनोनीत किया गया था। तो वहाँ पर राष्ट्रपति जो होते विशेष ख्याति प्राप्त लोगों को मनोनीत करते हैं, ठीक। अगला प्रश्न है, दिनकर जी कब तक राज्यसभा के सदस्य रहे हैं? तो उन्नीस सौ बावन ईस्वी से उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी तक ये क्या रहे हैं, राज्यसभा के सदस्य बने रहे। मतलब कि लगभग मेरे प्यारे दोस्तों बारह छः साल का एक कार्यकाल होता है, तो लगभग बारह साल तक रहे, मतलब कि दो कार्यकाल इन्होंने राज्यसभा में रहे हैं। अगला प्रश्न है आपका नवासी नंबर, दिनकर जी भागलपुर विश्वविद्यालय के कुलपति कब बने? तो उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में बने। नब्बे नंबर क्वेश्चन देखिए, आलोक धन्वा जो है दिनकर की किस कृति में संकलित है? तो हुंकार नामक काव्य संग्रह है इनका, उसी में से ली गई आलोक धन्वा। आलोक धन्वा का रचना काल कब है, मतलब रचना कब की गई? उन्नीस सौ चालीस ईस्वी में आलोक धन्वा कविता लिखी गई है। नेक्स्ट प्रश्न है, नेता कविता दिनकर की किस संग्रह से संकलित है? नीम के पत्ते नामक काव्य संग्रह से नेता नामक कविता संग्रहित है। आगे देखते हैं, मतलब ली गई है। तिरानबे नंबर क्वेश्चन है आपका, नेता कविता में कवि ने किस पर व्यंग किया है? तो नेताओं पर व्यंग किया है। चौरानबे नंबर क्वेश्चन, समर शेष है कविता किस कृति में संकलित है? परशुराम की प्रतीक्षा कविता संग्रह से ली गई है समर शेष कविता। अगला है, समर शेष है कविता में कवि ने किसके प्रति विद्रोह किया है? तो किसके प्रति विद्रोह किया है? सुखभोगी पूंजीपतियों एवं जमींदारों के प्रति, मतलब मार्क्सवाद का प्रभाव यहाँ पर आपको दिखाई पड़ेगा। छियानबे नंबर क्वेश्चन देखें, परशुराम की प्रतीक्षा काव्य संग्रह में किसकी कविताएं हैं? तो अट्ठारह कविताएं मतलब कितनी कविताएं हैं? तो अट्ठारह कविताएं संकलित हैं परशुराम की प्रतीक्षा काव्य संग्रह जो कि दिनकर जी का है। किसके? रामधारी सिंह दिनकर जी का। सत्तानबे नंबर क्वेश्चन, परशुराम की प्रतीक्षा कविता दिनकर ने कब लिखी है? तो चीनी आक्रमण के समय लिखी है, उसकी प्रतिक्रिया में। परशुराम की प्रतीक्षा में एक प्रकार से आक्रोश की भावना है, आप देखेंगे उसमें चीनी आक्रमण के समय जो है लिखी गई है। जब चीनी का आक्रमण हो गया था उसके बाद में सारी बातें यह लिखी गई। ठीक, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है आपका अट्ठानबे नंबर क्वेश्चन, कुरुक्षेत्र के षष्ठ सर्ग में वर्तमान समय को कैसा चाहते हैं? तो कुरुक्षेत्र के षष्ठ सर्ग में वर्तमान समय को जो है विज्ञान का समय चाहते हैं। ठीक, आगे देखते हैं, अगला प्रश्न आपके सामने आ चुका है। निन्यानबे नंबर क्वेश्चन है, दिनकर ने अभिनव मानव को क्या कहा है? दिनकर ने अभिनव मानव को क्या कहा है? मनुष्यता का घोर अपमान बताया है। बिल्कुल, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आप सभी लोग सही तरीके से बता रहे हैं, सही तरीके से आप लोग वीडियो को देख रहे हैं। सभी लोगों को वीडियो अगर समझ में आ रही है तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए सभी लोगों के पास। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न सौ नंबर सेंचुरी पे पहुंच गए, सौ लाइक पहुंच जानी चाहिए मेरे पास, तो सौ पूरा कर दीजिए, सौ लाइक पहुंच जानी चाहिए। और जो है एक प्रकार से सौ क्वेश्चन मैं पहुंच चुका हूं। दिनकर जी अभिनव मनुष्य को क्या बताते हैं? तो नियति का दास बताते हैं। ठीक, वहीं अज्ञेय जी की बात करें, नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने अज्ञेय जी से रिलेटेड होगी प्रश्न। प्रश्न एक सौ एक, अज्ञेय जी का पूरा नाम क्या, अज्ञेय जी का जन्म कब हुआ था? तो सात मार्च उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी को अज्ञेय जी का जन्म हुआ था। कहाँ पर हुआ था? कुशीनगर के एक खुदाई शिविर में हुआ था। कहाँ पर? एक कुशीनगर में, कुशीनगर जिला है, कुशीनगर जिले के एक खुदाई शिविर में हुआ था अज्ञेय जी का जन्म सात मार्च उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी को। एक सौ दो नंबर देखिए यहीं पर, अज्ञेय जी का जन्म कहाँ पर हुआ था? कुशीनगर खुदाई खुदाई शिविर। बिल्कुल। अगला प्रश्न हमने बता ही दिया। एक सौ तीन नंबर प्रश्न देखिए, अज्ञेय जी के पिता का क्या नाम था? हीरानंद शास्त्री इनके पिताजी का नाम था। आ, तो इनके नाम में जो हीरानंद, सच्चिदानंद, हीरानंद अज्ञेय लिखा नहीं था, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय, हीरानंद जो है इनके पिताजी का जो है नाम है। ठीक, अज्ञेय की माता का क्या नाम था? वासंती देवी इनकी माता जी का नाम था। पिताजी का नाम क्या था? हीरानंद था। ठीक, अज्ञेय जी का पूरा नाम क्या था? सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। अज्ञेय जी किस युग के प्रतिष्ठापक हैं? तो प्रयोगवाद के स्थापक है। प्रयोगवाद कब शुरू होता है मेरे प्यारे दोस्तों? प्रयोगवाद मेरे प्यारे दोस्तों कहाँ से शुरू होता है? आप देखेंगे उन्नीस सौ लगभग बावन से स्टार्ट होता है, उन्नीस सौ बावन की ईस्वी किससे आस पास, सॉरी आप देखेंगे उन्नीस सौ सैंतीस से उन्नीस सौ तैंतालीस तक, आप देखेंगे उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ बावन, हाँ उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ बावन या उन्नीस सौ आप देखेंगे सैंतालीस क्या बोल दिया हमने, हाँ उन्नीस सौ सैंतीस तक आपका चलता है, सैंतीस तक, हाँ सैंतालीस से बावन आप बोल, उन्नीस सौ एक मिनट रुकिए, उन्नीस सौ सैंतीस से आपका चलता है, उन्नीस सौ सैंतीस तक आपका छायावाद चलता है, छत्तीस तक छायावाद, सैंतीस से आपका प्रारंभ हो जाता है प्रगतिवाद। तो छत्तीस से प्रगति, सैंतीस से प्रगतिवाद स्टार्ट हुआ, अब चला कब तक ये तैंतालीस तक। अब तैंतालीस के बाद चलता है तैंतालीस से लेकर यानी चौवालीस से लेकर के लगभग जो है बावन के आसपास तक या सैंतालीस के मतलब बावन तक चलता है। कौन सा? अज्ञेय जी का जो है एक प्रकार से अज्ञेय जी क्या करते थे? तार सप्तकों का प्रकाशन किया करते। तार सप्तक क्या होते थे? पात्रिका होती थी, उसमें कविताएं प्रकाशन किया जाता था। ठीक, तो ये बातें हैं।
आगे देखते हैं तो अज्ञेय किस युग के प्रतिष्ठापक हैं? प्रयोगवाद की। तार सप्तकों का संपादन कौन करता था? तो अज्ञेय जी करते थे। अज्ञेय के कुल कितने कविता संग्रह हैं? तो लगभग सत्रह कविता संग्रह अज्ञेय जी के हैं। एक सौ नौ नंबर क्वेश्चन देखिए, आपके पाठ्यक्रम में अज्ञेय जी की कौन कौन सी कविताएं संकलित हैं? नदी के दीप, कलगी बाजरे की, नया कवि आत्मस्वीकार, चौदह चौथा है आपका सामग्री का नैवेद्य दान और पांचवा हीरोशिमा। ओके, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने आ चुका है। हाँ, क्लास जल्द ही ओवर होगी भैया, बस जो है तीन चार मिनट की और क्लास है, बिल्कुल चिंता करने की आवश्यकता नहीं आपको। नेक्स्ट प्रश्न है एक सौ दस नंबर प्रश्न है, कलगी बाजरे की कविता किस कृति से संकलित है? किस कृति में संकलित है? तो हरी घास क्षणभर जो है एक कविता संग्रह है अज्ञेय जी का, इसी में से कलगी बाजरे नामक कविता का शीर्षक लिया गया है। अगला प्रश्न देखिए जो है एक सौ ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, कलगी बाजरे की कविता का मूल मंतव्य क्या है? परंपरागत प्रतीकों एवं उपमानों के प्रति विद्रोह जो है ये कलगी बाजरे की कविता का जो है क्या है मूल मंतव्य है, मूल मतलब क्या उद्देश्य है। ठीक, परंपरागत जो प्रतीक है और उपादान जो है बहुत सारे जो परंपरागत रूप से आते रहे उन्हीं पर विद्रोह है, उनको ख़त्म किया जाए, इस पर बारे में बताई गई। परंपरागत उपमान कवि को कैसे लगते हैं? तो मैले और निष्प्राण लगते हैं कि मतलब जो पहले चीज़ जैसे मान लेते हैं आपके पिताजी कोई कार्य करते थे तो आप भी वही कार्य करें, आपका बच्चा भी वही कार्य करे, तो ये इन बातों को या नहीं मानते हैं कौन? अज्ञेय जी। ओके, अगला प्रश्न है, नदी के दीप कविता किस कृति में संकलित है? तो हरी घास क्षण भर कविता संग्रह से ही लिया गया है। ओके, नदी के दीप। नेक्स्ट प्रश्न है एक सौ चौदह, सामग्री का नैवेद्य दान अज्ञेय के किस काव्य संग्रह से में संकलित है? तो अरि ओ करुणा प्रभामय से है। ओके, नेक्स्ट प्रश्न है एक सौ पंद्रह नंबर, सामग्री का नैवेद्य दान कविता का केंद्रीय भाव स्पष्ट कीजिए। तो उक्त कविता में स्पष्ट किया गया है कि ईश्वर की सच्ची आराधना क्या होती है, अच्छे गुण एवं समर्पण में है और ना कि फूलों को तोड़ करके समर्पित करने में है। तो सामग्री मतलब क्या होता है? सामग्री मतलब होता है सम्राट की पत्नी को सामग्री कहा जाता है, सामग्री। और यह सामग्री को नैवेद्य दान की कविता लिखी गई कि एक सामग्री आती है, एक विक्टो मतलब कि एक जो है विदेश से कोई रानी आती है, उसको नैवेद्य चढ़ाना है, नैवेद्य मतलब होता है प्रसाद, उसका दान करना है। तो उसको एक प्रकार से कहते हैं कि अगर आपके गुण ठीक ठाक हैं, आपके विचार सही हैं, तो फूलों को चढ़ाने से कोई मतलब भगवान उतना खुश नहीं होते जितने आपके विचारों को, आपके विचार अच्छे हैं, आप समाज में कोई अच्छा कार्य कर देते हैं उससे खुशी होते हैं। ठीक, तो पुष्प क्या जाता है कि चाह नहीं मैं सुरबाला के गहनों में गूँथा जाऊँ, चाह नहीं प्रेमी माला में बंध प्यारी को ललचाऊँ, चाह नहीं देवों के सिर पर चढ़ूँ भाग्य पर इठलाऊँ, या फिर चाह नहीं सम्राटों के सौ पर ही हर मैं डाला जाऊं। इस प्रकार से बातें जो है पुष्प कहता है। पुष्प क्या कहता है? पुष्प की आखिरकार अभिलाषा क्या है? पुष्प की अभिलाषा यही है, पुष्प कहता है कि जो है मुझे तोड़ लेना ओ बनमाली, उस पथ पर तुम देना फेंक, मातृभूमि पर शीश चढ़ाने जिस पथ जाए वीर अनेक। ओके, यह बातें बताई गई। ओके, ध्यान रखें इतनी बात। ये सारे क्वेश्चंस थे जो कि आपको पता होने थे। लगभग हमने लगभग बहुत सारे प्रश्नों को आपको तैयार करवा दिया। फटाफट से आप लोग अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहे तो इसको ले सकते हैं और ये सारी बातें हमने आपको बता ही दी, आप लोग लीजिएगा, इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। सारे मुद्दे के लिए इस वीडियो को जरूर आप देखने का प्रयास करें। अगर आपने नहीं देखा इस वीडियो को जरूर देखें। ओके, ध्यान रखेंगे। आप स्क्रीनशॉट लीजिए फट से, स्क्रीनशॉट हो गया आपका। अगला, अगले का लीजिए, नेक्स्ट का लीजिए, इसका भी लीजिए, इसका भी लीजिए, आगे इसका, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसका भी, इसका भी, इसका भी ले लीजिए। नेक्स्ट का, इसका भी। चलें, वैसे मैं पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दूंगा, लेकिन एक बार आप अगर ले लीजिएंगे तो ज़्यादा हो सकता है मैं ध्यान ना दे पाऊँ, लेकिन जल्दी आपको पीडीएफ मैं इसका जो है आपके सामने दे दूंगा। ओके चलें, तो ये थे मेरे प्यारे दोस्तों, आपने सारे मुद्दे को समझा। अगर वीडियो आप पसंद आई तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए। सेशन को एक प्रकार से मज़ा आया होगा सभी लोगों को, तो वीडियो को मेरे प्यारे दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करवाएं, शेयर करवाएं और ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को हमारे आगे बढ़वाएं, ताकि आप लोगों को भी एक प्रकार से कंटेंट अच्छे तरीके से मिल सके और आप लोग परीक्षा में अच्छे से अच्छे नंबर प्राप्त कर सके। मेरे प्यारे दोस्तों सभी लोग एक बार कमेंट सेक्शन में जय हिंद लिखने का प्रयास करें। सभी लोग जय हिंद लिखिए मेरे भाइयों, सभी लोगों कमेंट्स में देख पा रहा हूँ, सभी लोगों को जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों। इसी प्रकार से जुड़े रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और कल फिर मिलते हैं हम लोग जो है रात नौ बजे किसके साथ, तो एजुकेशन के महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्नों के साथ। ओके, b.a 3rd year वालों आप लोगों के लिए भी क्लास चलाएंगे जल्द ही, जो आप लोगों के कमेंट्स आ रहे थे। ठीक, तो फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।